Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी एजुकेशन। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। दोनों पे 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है, सारे topic wise, NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs और क्या चाहिए, इंटेक्स क्वेश्चंस के साथ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। और भैया वन शॉट तो धमाधम चल रहा है आपके सामने, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। और एक और इंपॉर्टेंट बात कहूंगा मैं, ई बुक्स, E-Notes, E-Notes ये भी अवेलेबल होते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सर आज क्या लेके आए हो? मैंने कहा सर तूफान है। सर तूफान लेके घूम रहे हो क्या आज? मैंने कहा नहीं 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 भाई, alcohol, phenol and ether का complete chapter revision. क्या सर? Complete chapter revision. मजा आएगा सर। क्या है सर? मजा आएगा, एक नंबर तरीके से मजा आएगा, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। हाँ बिल्कुल नहीं होने वाली सर, अगर हो तो बात वाली बात बिल्कुल। Chapter 7, chapter 7 sir जी बिंदास तरीके से, बिंदास तरीके से बात करेंगे सर। अगर आपको याद हो तो 6 चैप्टर तक, अगर आपको याद हो तो 6 चैप्टर तक अपन ने खत्म कर चुका है क्या वन शॉट। आज अपन बात करेंगे 7 चैप्टर पे, तो कर दे चालू, कोई दिक्कत तो नहीं है, बिल्कुल बिंदास तरीके से, एक नंबर तरीके से। रेडी हो? ले आओ भैया आपके पेन कापी फटाफट, तेजी में करें पक्का। आधे लोग को तो खुशी हो जाती है अल्कोहल सुनते से, है ना, हम्म, झूमने झामने लगते हो बिल्कुल बढ़िया तरीके से। हमने कहा ठीक है सर जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि बेटा बहुत लंबी है, मतलब चैप्टर, समझ रहे हैं आप, है ना, चैप्टर बहुत ज्यादा लंबा है। ठीक है भैया, देखते हैं Alcohols होते क्या है सर। हंसना नहीं है, यहां पर फोकस करना है। बेसिकली जब अपन बात करते हैं Alcohols की, जहां भी आपको ये दिख जाए, क्या दिख जाए सर? बॉटल नहीं, मतलब OH। जहां पे भी आपको OH दिख जाए, अपन समझाते हैं सर जी अल्कोहल है। इसको हाइड्रोक्सी ग्रुप्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Hydroxy group. ये वाले ग्रुप जब अल्केन के साथ, कार्बन चेन के साथ जुड़ने लगते हैं तो अपन उसको अल्कोहल का नाम देते हैं। अगर सर जी ये आप देखिए बिल्कुल आपके सामने, अगर एक OH जुड़ा है तो उसको अपन मोनोहाइड्रिक भी कहते हैं, अगर दो OH जुड़े तो डायहाइड्रिक कहते हैं, अगर तीन OH जुड़े तो उसको ट्राईहाइड्रिक, और ऐसे ही चलते जाते हैं जिनको पॉलीहाइड्रिक का नाम भी देते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं। यहां पर देखिए एक कार्बन के साथ जुड़ा है क्या कहेंगे? मिथेनॉल। दो कार्बन के साथ जुड़ा है क्या कहेंगे? इथेनॉल। तीन कार्बन के साथ जुड़ा है क्या कहेंगे? प्रोपेनॉल। और अगर चार कार्बन के साथ जुड़ा है तो क्या कहेंगे अपन? ब्यूटेनॉल। क्या कहेंगे भैया? ब्यूटेनॉल। कोई दिक्कत यहां तक? जल्दी स्क्रीनशॉट मारेंगे, जल्दी स्क्रीनशॉट मारेंगे, नेमिंग की जरूरत तो नहीं आनी चाहिए। ये देखिए सर, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल मतलब आपके पास एक OH ग्रुप है, ये देखिए एक एक। डायहाइड्रिक, डायहाइड्रिक का मतलब दो अल्कोहल ग्रुप लगे हुए हैं, देखिए दो, ये दो, ठीक है। इनके नाम देखिए, इसको इथिलीन ग्लाइकोल कहते हैं, इसको प्रोपेन वन थ्री डायोल कहते हैं। ये देखिए ट्राईहाइड्रिक का मतलब जब आपके पास तीन जुड़े हो, इसको ग्लिसरीन कहते हैं, ग्लिसरॉल भी कहा जाता है, ठीक है। ये देखिए अपना भैया सॉर्बिटॉल, एक यहां पर चार और एक ये छह OH जुड़े हुए हैं, इसको अपन क्या कहते हैं, सॉर्बिटॉल कहते हैं। क्या कहते हैं, सॉर्बिटॉल। यहां का मकसद बस ये था कि आपको पता चलना चाहिए अगर एक OH है, दो OH है, तीन OH है तो क्या कहेंगे इसको। मैंने कहा ठीक है डन। मैंने कहा सर मकसद पूरा हुआ। मैंने क्या कहा सर, मकसद पूरा हुआ, बिल्कुल मकसद पूरा हुआ। चलो जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी हो गया डन। चलिए अब आगे देखिए सर, ठीक है, बढ़े आगे देखिएगा सर। फिर हमने ये पढ़ा है सर कि कभी भी किसी भी कंपाउंड पे, किसी भी कंपाउंड पे एक कार्बन पे दो अल्कोहल ग्रुप नहीं होने चाहिए। जी सर बिल्कुल, हमेशा ये बात याद रखनी है, कभी भी किसी भी एक कार्बन पे दो अल्कोहल ग्रुप नहीं होने चाहिए। अगर दो अल्कोहल ग्रुप एक साथ आ गए तो भैया वो बहुत अनस्टेबल कंपाउंड होगा, वो बहुत ज्यादा अनस्टेबल कंपाउंड कहलाएगा। ये बात आपको पता होनी चाहिए, बहुत ज्यादा अनस्टेबल कंपाउंड कहलाएगा। It is important to note that the in alcohol carbon as well as oxygen are in sp3 hybridized state. मतलब alcohols में कार्बन और ऑक्सीजन दोनों जो होते हैं वो आपके sp3 hybridized होते हैं, ठीक है। Since the compound containing two or more hydroxyl group, दो या दो से ज्यादा होते हैं, on the same carbon atoms are unstable and जब ये क्या होता है, अनस्टेबल होता है, और अगर अनस्टेबल है तो तुरंत भैया, जब कहते हैं ना कोई रो रहे थे भैया आंसू टपकते, आंसू का है मैं पानी पानी, तो भैया ये तुरंत पानी को लॉस कर देते हैं, पानी का रिमूवल कर देंगे, तुरंत पानी पानी कर देंगे। Lose a molecule of water at room temperature. The two or more alcoholic group must be present in different carbon atom. अलग अलग पे लगा दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक कार्बन पे दो अल्कोहलिक ग्रुप पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है सर जी? वो अनस्टेबल बना लेता है, इसलिए कहता है बेटा एक ही के साथ रहो, है ना। ये बात हमेशा याद रखो, बिल्कुल सौ टका। अबे हंसो मत बे, कहने का मतलब है एक कार्बन के साथ रहो, आपको इसको रखना है, ले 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 इधर आ जा, है ना। तुम लोग का पता है सोच ही गंदी है बे, ये कहना चाह रहा हूं। ये देखो, ये भी खुश, ये भी खुश, क्योंकि अलग अलग हो गया, ये इसका, ये इसका। अभी एक ही दो को जिस दिन पिटोगे ना भाई गजब, जिस दिन धराओगे ना गजब, और इतनी मार पड़ेगी ना कभी जिंदगी में नहीं बचोगे, पता है। <laughs> ठीक है, मूवी देखे हो क्या? अरे यार मूवी का नाम अच्छा, लेकिन अब मैं सोच रहा हूं रहने दो, नहीं छोड़ो, ठीक है, नहीं तो अक्षय कुमार बुरा मान जाएगा, है ना। ठीक है चलो, देखे होंगे वैसे अक्षय कुमार और जॉन अब्राहम की मूवी है वो, ठीक है, याद है, लेकिन ठीक है छोड़ो, ज्यादा व्यक्तिगत हो जाएगा। ठीक है आ जाओ। आ, क्या कर रहे थे, भूल गए क्या? नहीं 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 भूले, नहीं भूले। The two completely filled sp3 orbital do not take part in bond formations, while the two half-filled sp3 hybrid orbitals of oxygen form sigma bond with the s orbital of hydrogen and the sp3 hybrid orbital of carbon of alkyl group. हाँ बहुत इजी है, कहना क्या चाह रहा है जरा समझो ना। कह रहा जब अल्कोहल बनाता है तो कार्बन एक बॉन्ड बनाता है O के साथ और एक बॉन्ड बनाता है H के साथ, मतलब ऑक्सीजन यहां पर दो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म करता है, एक कार्बन के साथ और एक हाइड्रोजन के साथ। मैंने कहा ठीक है सर, भाई आप टेंशन मत लो, जो पेपर में आएगा वो पूरा बताते हुए चलूंगा, बिल्कुल बिंदास तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, जल्दी ले लो स्क्रीनशॉट, जल्दी जल्दी जल्दी, ख्यालों में मत खोया करो किसी के। चलो आ जाओ। चलिए अब ये भी बहुत मजेदार है सर, ये देखो, दिखा सर, मैं कहता हूं सर उस कार्बन को ढूंढो जिससे फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है। सर यही कार्बन है वो, इसी से जुड़ा है फंक्शनल ग्रुप OH। इससे कितने कार्बन जुड़े हैं सर? इससे एक कार्बन जुड़ा है बस, वो भी ये पीछे वाला। और अगर एक कार्बन जुड़ा है तो इसको अपन कहेंगे प्राइमरी अल्कोहल। क्या कहेंगे सर? Primary alcohol. ठीक है, आगे चलो आगे चलो आगे चलो। ये देखो, अब बताओ OH किससे जुड़ा है सर? इस कार्बन से। अब इससे कितने कार्बन जुड़े हैं सर? एक, दो। ओ my god sir, it is called as secondary alcohol. क्या कहेंगे सर जी? Secondary alcohol. क्या कहेंगे सर जी? Secondary alcohol. मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन सर, बिल्कुल इजी है, ये तो हमारे बच्चों का खेल है, ये तो फिर अभी बता देंगे हम। ये देखो सर, यहां बताओ जल्दी जल्दी जल्दी, यहां बताओ बिल्कुल तेजी में, यहां बताओ यहां क्या होगा सर? यहां पर आप देखिए प्यार से, ये मेरा मेन मेन कार्बन तो यही होगा ना, क्योंकि ये जुड़ा है फंक्शनल ग्रुप से। कितने जुड़े इससे? एक, दो, तीन। क्या कहेंगे?
टर्शरी अल्कोहल। क्या कहेंगे? Tertiary alcohol. मैंने कहा ही था सर, सर टेंशन नहीं लेना है सर, अगर आपने टेंशन ली तो फिर आपको कोई नहीं बचा पाएगा सर, कोई भी नहीं, बिल्कुल डन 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 कन, कोई भी नहीं बचा पाएगा और फिर मेरे को मजा नहीं आएगा। ठीक है, तो ये हो गया अपना प्राइमरी अल्कोहल जब एक कार्बन से जुड़ा हुआ है। भैया पीछे कितने भी हो मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, ये मेन कार्बन, मेन कार्बन से कितने जुड़े हैं? एक, बात खत्म। इधर आओ, मेन कार्बन से कितने जुड़े हैं? एक, और ये दो, ये रहा। मेन कार्बन से कितने जुड़े हैं? एक, दो, तीन, तीन जुड़े हुए, बस बात खत्म। जल्दी नोट डाउन करेंगे सर। सर अभी तो कहानी शुरू ही नहीं हुई है, जल्दी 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 हो गया। चलो अच्छा, थोड़ा सा अपन आ गए किसके अंदर, आ, आप ये बोल सकते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज में। बॉइलिंग पॉइंट, सर इनका बॉइलिंग पॉइंट अच्छा खासा ज्यादा होता है क्योंकि इनके अंदर जो होती है ना सर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है OH के अंदर। क्या होती है सर? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग को तोड़ना इतना आसान नहीं होता, इसलिए इनके अंदर बॉइलिंग पॉइंट अच्छा खासा ज्यादा होता है। Alcohols का बॉइलिंग पॉइंट अच्छा खासा होता है, सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड से हारते हैं ये लोग, बाकी ये किसी से नहीं हारते हैं। और सर इसी हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से इनकी सॉल्युबिलिटी भी बहुत तगड़ी होती है। ये पानी में सॉल्युबल भी बहुत बढ़िया होते हैं क्योंकि पानी बोलता है भैया हम भी हाइड्रोजन बॉन्ड, आप भी हाइड्रोजन बॉन्ड, दोनों सगे संबंधी, लाइक डिसॉल्व्स लाइक। पानी में बहुत जल्दी बढ़िया तरीके से घुलता है अल्कोहल। वो आपने गाना सुना होगा, पानी में मिल तो लगे पानी जैसी, है ना। आप भाई देखो यार, गलत नहीं समझना है, लेकिन मैं आपको फैक्ट बताता हूँ। कभी भी अल्कोहल में आप पानी मिलाते हो ना, उसके बाद आप देखना कि पानी और अल्कोहल इतने बढ़िया तरीके से मिल जाते हैं, सेपरेट ही नहीं होते, दिखते ही नहीं अलग अलग है। फिर उसके बाद देखो झूम मचाती है पब्लिक उसके बाद, है ना। है ऐसे भाई बहुत से लोग हैं, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अपन ये कह सकते हैं कि पानी के अंदर बहुत बढ़िया सॉल्युबल होते हैं क्योंकि ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, लेकिन लोअर मेंबर सर बस, हाँ हाँ भाई, जैसे मिथेनॉल बढ़िया घुल जाएगा, इथेनॉल बढ़िया घुल जाएगा, प्रोपेनॉल बढ़िया घुल जाएगा, लेकिन जैसे ही आप आगे बढ़े, जब आपकी कार्बन चेन बढ़ रही है तो सॉल्युबिलिटी में दिक्कत आती है, क्योंकि जो कार्बन चेन है ना, जो कार्बन चेन है ना, ये बहुत बेकार है। कार्बन चेन है ना वो बहुत बेकार है। क्यों सर, क्यों बेकार है? क्योंकि उसको अपन कहते हैं हाइड्रोफोबिक पार्ट। क्या कहते हैं उसको अपन? Hydrophobic part.
क्या कहते हैं उसको अपन? हाइड्रोफोबिक पार्ट, जो पानी से मिलना नहीं चाहती है। कौन? कार्बन चेन, तो वो फिर मिलने नहीं देती। तो जैसे जैसे आपका स्ट्रक्चर बढ़ेगा तो वो पानी में डिसॉल्व नहीं हो पाएगा। चलिए, boiling point of alcohol are much higher than those of alkanes. Haloalkanes are ethers as comparable molecular masses. This is because in alcohol, strong intermolecular hydrogen bonding exists due to which a large amount of energy is required to break these bond. इसीलिए इनका बॉइलिंग पॉइंट अच्छा खासा ज्यादा होता है, ज्यादा होता है। जल्दी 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 जल्दी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Done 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 done. हो जाए तो बताइएगा जरूर, हो जाए तो बताइएगा जरूर भैया, समय नहीं है अब, समय नहीं है अपने पास अब। जल्दी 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 गाड़ी बढ़ाओ, जल्दी जल्दी गाड़ी बढ़ाओ, बिल्कुल जल्दी जल्दी गाड़ी बढ़ाओ, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, समझे? क्लियर है? चलो बढ़ाओ, पक्का। ये देखिए, among isomeric alcohol the boiling point decreases with increase in branching, with increase in branching in the alkyl group. देखो मैंने समझाया था, मैंने आपको कैसे समझाया था याद करो। मैंने आपको यह कहा था सर अगर ब्रांचिंग होती है तो बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, क्योंकि ब्रांचिंग बढ़ने से क्या होता है सर, ब्रांचिंग बढ़ने से क्या होता है, इनडायरेक्टली सरफेस एरिया कम हो जाता है। मैंने आपको समझाया था खजूर का पेड़ और नॉर्मल पेड़, नॉर्मल पेड़ की जो वो होती है ब्रांचेस, वो क्या होती है, उसको वीक बनाती है तो गिरता है। तो आप देखते हो हर बारिश में किसी भी रोड पे चले आओ आपको पेड़ गिरे मिलते हैं, लेकिन आप देखना खजूर का पेड़ कभी नहीं गिरता। हाँ आप देख लो सौ में से एक आध भी गिर गया होगा, बहुत बड़ी बात है, मैंने आज तक नहीं देखा। और बढ़िया जू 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 करके टेढ़े जाते हैं, यहाँ ऊ, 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 ऐसे चलते रहते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन वो नहीं गिरते क्योंकि सर ब्रांचेस नहीं है। ब्रांचेस हमेशा वीक बनाती है पूरे को, तो इसलिए खजूर का पेड़ सबसे बढ़िया टिका रहता है, लेकिन आपके नॉर्मल पेड़ गिरने चालू हो जाते हैं। तो ब्रांचेस अगर बढ़ेगी तो आपका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। तो जितना स्ट्रक्चर सीधा होगा, लीनियर होगा, उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट। प्राइमरी में सीधा होता है सर, इसलिए प्राइमरी अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा। सेकेंडरी मतलब ब्रांचिंग आ गई तो सेकेंडरी का और कम, और टर्शरी में तो बहुत ज्यादा ब्रांचिंग आ गई, इसलिए टर्शरी का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा कम। और अगर इसको लिखना हो तो आप ये भी लिख के आ सकते हो, क्योंकि उनका सरफेस एरिया कम हो जाता है, वेंडर वॉल फोर्सेस कम हो जाते हैं, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाता है। देखिए लिखा हुआ है, With increase in branching in the alkyl group due to decrease in van der Waals forces with decrease in surface area. Surface area कम हो जाता है ना भाई, अगर ब्रांचिंग बढ़ गई तो पहले देखो मान लो इतना बड़ा स्ट्रक्चर था, अब कहीं ब्रांचिंग आ गई तो वो कम हो जाएगा, सरफेस एरिया कम हो गया, वेंडरवॉल फोर्सेस कम हो गया, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। बिल्कुल जल्दी एक स्क्रीनशॉट मारो, फिर आगे चलते हैं, फटाफट तरीके से आगे चलते हैं। चलिए ले लिया स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो आगे जाओ सर, कोई दिक्कत नहीं है। सॉल्युबिलिटी सर मैंने अभी बता दिया, इसमें तो एक मेरा जनरल रूल चलता है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक। सर अपना ही अपने को डुबाता है, यह दुनिया का नियम है, बुरा लग रहा होगा लेकिन ये यहां भी काम में आता है, ठीक है। एक जैसे दिखने वाले ही डुबाते हैं, ये बात मान के चलिए। मैंने आपको क्या कहा, अल्कोहल के अंदर भी कौन सा नेचर, पोलार नेचर, क्योंकि OH है। पानी के अंदर भी क्या, पोलार नेचर, एक ही सगे संबंधी है, डूब मरेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैंने हमेशा आपको सिखाया है पोलार डिसॉल्व्स पोलार और non polar dissolves non polar, non polar dissolves non polar. बिल्कुल ये देखो, ये देखो सर, बिल्कुल तरीके से। अब देखिए, since the OH group makes alcohol polar, they will mix with polar solvent like water as long as the carbon chain is fairly short. मैंने कहा छोटी होनी चाहिए क्योंकि ये आदमी सही नहीं है, इनको डर लगता है पानी से, हाइड्रोफोबिक वाले लोग हैं। कौन से वाले लोग हैं ये, हाइड्रोफोबिक वाले लोग हैं। मैंने कहा ठीक है सर, अब डर वाले लोग हैं तो क्या कर सकते हैं, कोई बात नहीं सर, चलता है, ठीक है। The longer the carbon chain the lesser soluble the alcohol is. जितनी बड़ी चेन होगी उतना कम सॉल्युबल होगा। अगर आपसे कोई पूछ ले इथेनॉल और ब्यूटेनॉल में कौन ज्यादा सॉल्युबल होगा, तो जिसकी कार्बन चेन छोटी होगी भैया आंख बंद करके हां बोल देना, ये ज्यादा सॉल्युबल होगा, क्योंकि कार्बन चेन छोटी है, क्योंकि कार्बन चेन छोटी है। बिल्कुल देख लीजिए सर, सर बिल्कुल देख लीजिए, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। चलो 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 चलो, बिल्कुल चलो, कोई दिक्कत की बात नहीं, डन हो गया। चलिए आगे देख लीजिए सर, सॉल्युबिलिटी ऑफ अल्कोहल आप पढ़ लीजिए पूरा, कोई दिक्कत नहीं है। नॉन पोलर में सॉल्युबल नहीं होते, लेकिन देखिए sir, short carbon chain alcohol soluble रहेंगे, ब्यूटेनॉल, पेंटेनॉल, और जैसी और बड़ी चेन आएगी भैया क्या हो जाएगा, इनसॉल्युबल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इनसॉल्युबल। जैसे जैसे चेन बढ़ती जाएगी, लिख सकते हो आप, चेन इंक्रीज होगी, सॉल्युबिलिटी डिक्रीज होगी। काय की chain, carbon chain, carbon chain बढ़ेगी, सॉल्युबिलिटी कम होगी।
ठीक है, कार्बन चेन बढ़ेगी, सॉल्युबिलिटी कम होगी, ये बात मान के चलिए। सॉल्युबिलिटी कम होगी, ये बात मान के चलिए। जल्दी कर सकते हैं आप, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट फटाफट नोट डाउन। इसमें यही मिलेगा आपको, जैसे जैसे चेन बढ़ेगी आपकी सॉल्युबिलिटी कम होगी, और अगर सॉल्युबिलिटी इसमें कम होगी तो भैया नॉन पोलर में बढ़ जाएगी, क्योंकि कार्बन चेन नॉन पोलर होती है तो फिर वो नॉन पोलर में घुलने लग जाएंगे। ठीक है, जल्दी चलो। ओहो, प्रिपरेशन आ गई सर, सर प्रिपरेशन आ गई है, मजेदार तरीके से प्रिपरेशन आ गई है। और सबसे पहले अल्कीन से आई है सर। अल्कीन जानते हो कि नहीं जानते हो सर? हमारा दोस्त, दोस्त को सलाम करो, ये देखो, खाओ पियो, ठीक है, ये आपका अल्कीन है। इसमें बस कुछ मत करो सर, पानी डालो। सर आपका पानी बहुत आता है, हर जगह पे पानी डाल दो, ठीक है। एसिड थोड़ा एसिड कैटलाइज्ड होता है, एसिड कैटलाइज्ड का मतलब होता है कि थोड़ा एसिडिक मीडियम में करवाएंगे, ये रिएक्शन को थोड़ा फास्ट चलाता है बढ़िया तरीके से। अब मेरे को एक बात बताओ सर, यहां लगाएंगे अपन मार्कोनिकॉफ रूल, हाँ यहां पर लगाएंगे मार्कोनिकॉफ रूल, बढ़िया लगेगा एक नंबर। अब सुनो मेरी बात सर, मुझे बस ये बता दो इन दोनों में से अमीर कौन है? सर मैंने पढ़ाया आपको, जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन वो ज्यादा अमीर, मतलब ये रिच और ये भाई साहब गरीब, गरीब बोले तो पुअर। हमने पढ़ा था मार्कोनिकॉफ ने क्या सिखाया था, पुअर को और पुअर बनाओ और अमीर को और अमीर बनाओ, यही सिखाया था। तो भैया एच किसके पास जाएगा सर? जो अमीर है। पहली बात तो सुनिए यहां पर कैसे टूटेगा पानी वाला, H plus O H minus, दिख रहा है? तो पॉजिटिव वाला पार्ट किसके पास जाएगा? जो ज्यादा अमीर है, मतलब यहां, और गरीब वाला पार्ट OH इसके पास जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा C H three C H, दिख रहा है, उसके नीचे OH और फिर बगल में सी एच थ्री, दिख रहा है। इसको कहते हैं प्रोपेन टू ऑल। क्या कहते हैं? Propane two all. क्या कहते हैं? Propane two all. जल्दी देखो, प्रोपेन टू ऑल, जल्दी फटाफट, तभी मजा आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला। प्रोपेन टू ऑल, जल्दी नोट डाउन करेंगे सर।
जल्दी। प्रोपेन टू ऑल, ये देखिए ना सर, बिल्कुल बढ़िया तरीके से भाई, रिएक्शंस में कोई दिक्कत नहीं है। Alkene reacts with water in the presence of cold concentration, uh, concentrated H2SO4 to give alcohol follows Markovnikov addition. क्या फॉलो कर रहा है सर? Markovnikov addition. जल्दी देखो सर, सर जल्दी देखो, सर जल्दी देखो, जल्दी बिंदास तरीके से जल्दी देखिए सर, तभी मजा आएगा। हो गया, डन। चलिए अब आ जाओ सर, अब आ जाओ जल्दी। क्या बोल रहा है? Here's the net addition of HOH to alkene in the accordance with anti-Markovnikov rule. It is important method of preparing primary alcohol. ठीक है भैया, एंटी मार्कोनिकॉफ नहीं, मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग चलाए। किसके थ्रू चलाए? मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग चलाए बाबू, एंटी मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग नहीं चलाए, मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग चलाए। ठीक है, किसके अकॉर्डिंग चलाए? मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग चलाए। ठीक है, मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग चला है जो पीछे दिखाया था। हाँ, अगर अच्छा एक चीज, एक चीज, एक चीज सुनिए सुनिए सुनिए, एक चीज हो गई गलती। ये अगर आप मार्कोनिकॉफ से लेके जाओगे तो आपको सेकेंडरी अल्कोहल मिलेगा। अब मैंने देखा उसने ये लिखा हुआ है, ढंग से, ढंग से पढ़ो, थोड़ा सा ढंग से भैया, मैंने, मैं ही लिखा हुआ भूल गया। अगर एंटी मार्कोनिकॉफ ले गए तो फिर आखिरी में लगेगा, और आखिरी में लगेगा तो वहां से आपका क्या बन जाएगा? प्राइमरी अल्कोहल। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वहां पर परऑक्साइड को लेके आना पड़ेगा। किसको लेके आना पड़ेगा? परऑक्साइड। अगर आप एंटी मार्कोनिकॉफ लाते हो तो प्राइमरी, और मार्कोनिकॉफ लाते हो तो सेकेंडरी। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए सर, हाइड्रोलिसिस ऑफ हेलोअल्केन। ठीक सर, इस बंदे को कभी मत भूलना। किसको सर? KOH को। हम दो KOH पढ़ते हैं सर, आपको पढ़ा चुका हूं मैं, एक अल्कोहलिक, वो भी भैया लगाया हुआ, ठीक है, या फिर एक एक्वस। एक्वस वाला हमेशा अल्कोहल बनाता है, एक्वस वाला हमेशा क्या बनाता है? अल्कोहल। देखो कैसे प्यार से कहता है, ये सीएल से बोलता है चले अपन चले घूम के आते हैं थोड़ा सा, निकल लिए भाई, शर्म नहीं आई इनको, तरस नहीं आया तुझको। बिल्कुल। अब यहां क्या बचा? CH3, CH2 और यहां लग गया OH। सर इथेनॉल कहते हैं इसको।
क्या कहते हैं? इथेनॉल कहते हैं सर इसको। देखिए, in presence of aqueous sodium और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और moist silver oxide, reaction will be followed either SN1 और SN2 mechanism. अपन पढ़ चुके हैं SN1 SN2, कौन से चैप्टर में था जरा कमेंट सेक्शन में बताओ, कमेंट सेक्शन में बताओ कौन से कौन से चैप्टर में था ये भैया, SN1 SN2, जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कौन से चैप्टर में था जल्दी बताइए। SN1 SN2, जल्दी कमेंट सेक्शन में दिल बना के उसके चैप्टर का नाम लिखेंगे, ठीक है, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ सर, रिडक्शन करवाना है सर, रिडक्शन करवाना है सर, ये भी कराया हुआ है सर, बिल्कुल इजी है। चलो आ जाओ। Reduction of aldehyde and ketones with LiAlH4, ठीक है सर, अरे सब हो जाएगा भाई, आ जाओ। ये आपका एल्डिहाइड, ठीक है, ठीक है, मैंने आपको पढ़ाया सर LiAlH4, ये बहुत बढ़िया रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं। LiAlH4 क्या होते हैं सर? रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं, ठीक है सर। ये लो H2 के साथ, किसके साथ? H2। अब समझना सर, अगर मैं आपको बोलूं तो अब क्या होता है, ये दो हाइड्रोजन देता है, ये बॉन्ड एक टूटेगा, ये टूटा तो एक इसके पास फ्री, एक इसके पास फ्री, होगा क्या नहीं होगा? चलो लिखो CH3 CH2, फिर इसके बाद क्या है, कार्बन लगाए, एक H बगल में, ये इधर आ गया और एक OH के साथ आ गया। देखिए सर अल्कोहल तैयार हो गया, देखिए अल्कोहल तैयार हो गया। साथ में कैसे लिख सकते हैं इसको, CH3 CH2 CH2 और OH, इसको कहते हैं प्रोपेनॉल, इसको कहते हैं प्रोपेनॉल। क्या कहते हैं इसको? प्रोपेनॉल। क्या कहते हैं इसको भैया? प्रोपेनॉल। कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये एल्डिहाइड का रिडक्शन कराया तो ये मिल गया अपन को। और सर हमेशा याद रखना, एल्डिहाइड का जब भी रिडक्शन कराओगे किसके प्रेजेंस में, LiAlH4, हमेशा प्राइमरी अल्कोहल ही बनता है, क्योंकि सर एल्डिहाइड खुद प्राइमरी होता है एक तरीके से। या देखो ना, ये कार्बन, ये मेरा मेन कार्बन, मेन कार्बन से कितने कार्बन जुड़े? एक, तो क्या कहलाएगा? Primary alcohol. अगर कीटोन होता सर तो मैंने कहा आ जाओ, मैंने कहा कीटोन से कौन डलता है उसको भी ले आओ, ठीक है सर। फिर से LiAlH4, दो हाइड्रोजन मिल गए, ये देखो, ठीक है।
ये तोड़ा तो एक इसकी फ्री एक इसकी फ्री, होगा क्या नहीं होगा? चलिए सी एच थ्री बगल में सी सी एच थ्री फिर एच फिर ऊपर, दिख रहा है? अब ऊपर क्या है, ओ के साथ एक और एच लग जाएगा, ये देखिए ओ एच, ये फिर अल्कोहल बन गया। लेकिन आप खुद सोचो ये कौन सा अल्कोहल है, चेक करो मेन कार्बन कौन है, ये रहा मेन कार्बन, एक और दो, दो जोड़े तो क्या कहलाएगा? तो सर इस बात को लिख लो कि जब भी आप <clears throat> कीटोन का रिडक्शन कराएंगे L I L H four के प्रेजेंस में तो आपका क्या बनेगा, सेकेंडरी अल्कोहल। प्राइमरी का कराएंगे तो सॉरी एल्डिहाइड का कराएंगे तो क्या बनेगा, प्राइमरी अल्कोहल। मैंने कहा बहुत बढ़िया सर, थांबा थांबा बिल्कुल सही है, एक नंबर एक नंबर एक नंबर, बिल्कुल बढ़िया, ठीक है। और अच्छा ऐसा क्यों, क्योंकि ये खुद प्राइमरी होता है और ये खुद सेकेंडरी होता है। देखिए ना फंक्शनल ग्रुप दो लगे हुए, तो नीचे वाला सेकेंडरी है तो सेकेंडरी बना रहा है, ऊपर वाला प्राइमरी है तो प्राइमरी बना रहा है, कोई तकलीफ की बात नहीं है, कोई तकलीफ की बात नहीं है। चलो जल्दी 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 फटाफट, तभी बढ़िया चलेगा भैया। <clears throat> हो गया? चलो देखो, it is better reducing agent for the conversion of carbonyl compound into alcohols. L I L, uh, L I A L H four is soluble in ether, the common solvent, and it does not reduce the carbon-carbon double bond. बिल्कुल भी सर, कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ये सिर्फ बेसिकली काम करता है भैया ऑक्सीजन वाले के साथ, ऑक्सीजन वाले को उड़ा के हाइड्रोजन जोड़ने का है। इसका सिंपल सा फंडा है, किसी को नहीं छोड़ेंगे। इसका सिंपल सा फंडा है, ये किसी को नहीं छोड़ेगा। कहेगा भैया तुम घर पे शेर होंगे। कहां पे शेर होंगे? घर पे शेर होंगे। मैंने कहा ठीक है सर, अब घर पे शेर है तो है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, रहने दो भाई जहां पे भी शेर है वो, ठीक है, बिल्कुल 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 डन। आगे बढ़े जल्दी, चलो ये लो डिहाइड्रेशन टू अल्कीन। पहले भाई इसको हो जान दो, थोड़ा अच्छे से हो जान दो, फिर अपन आगे बात करते हैं, फिर अपन आगे बात करते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डिहाइड्रेशन, चलो हो जाए तो बता दीजिएगा। डिहाइड्रेशन करें सर, डिहाइड्रेशन का मतलब क्या होता है सर? पानी का निकालना, डिहाइड्रेशन टू अल्कीन। और सर पानी का निकालने के लिए एक मूवी आई थी, अगर आपको याद हो तो, बॉस हुकुम का इक्का बॉस, उसमें एक डायलॉग था ना, अपने को क्या, अपने को तो सिर्फ पानी निकालने का मतलब है। तो यहां पर जो बॉस होता है सर उसको बोला जाता है कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four. ये बहुत बढ़िया डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। ऐसे तो एच थ्री पी ओ फोर भी होता है, लेकिन ये बेस्ट है, इसको अपन यूज करेंगे, ठीक है। चलो ले आओ जरा, ये देखो दिख रहा है, <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं। डाल दो पानी, पानी नहीं डालना है सर, पानी निकालना है तो ले आओ कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4। और एक बात और बोलता हूं, एक बात और बोलता हूं, टेम्परेचर याद रखना सर, 170 डिग्री सेंटीग्रेड। 170 का मतलब क्या होगा सर? सर 170 का मतलब होगा 443 केल्विन, पक्का करके देख लो एक बार। 273 है, 27 उधर है, 43 उधर है, तो 27 और 43 प्लस करोगे तो भैया 70 हो ही जाना है, टू थ्री सेवेंटी थ्री में। मैंने कहा बिल्कुल सही जा रहे हैं। अब देखो क्या होता है, मैंने कहा अब देखो क्या होता है, बिल्कुल सिंपल सी बात चलेगी। देखिए सर क्या होगा, आपको तो OH निकालना है जो यहां से मिल जाएगा इस कार्बन से, इसको कहते हैं अल्फा कार्बन। जो भी फंक्शनल ग्रुप से कार्बन जुड़ा होता है उसको अल्फा कहते हैं सर। लेकिन हमें तो वाटर चाहिए ना, तो OH मिल गया, H कहां से मिलेगा? मैंने कहा ना, डालो बगल वाले पे नजर, ये देखो कितने रखे उसके पास, 3 है, तो बस उसका एक H छुड़ा लो। तो बीटा का क्या ले लेते हैं, H ले लेते हैं, ये छुड़ा लो, बोला चल निकाल, ला इधर दे, चलो क्या बोलती पब्लिक। अब क्या बचा, CH2 single bond CH2, दिख रहा है, CH2 single bond CH2 दिख रहा है। अब क्या होता है सर, इसका बॉन्ड टूट गया, इसका टूट गया, दोनों आपस में हाथ मिला लेते हैं। ये लीजिए सर आपका अल्कीन बनके तैयार है, ये आपका अल्कीन बनके तैयार है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये आपका अल्कीन बनके तैयार है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जल्दी जल्दी जल्दी, अल्कीन बनके तैयार है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली है। चलो done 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 done, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई परेशानी वैसे तो नहीं होनी चाहिए सर, ठीक है किया। अब चलो एक और मैं बताऊंगा, अब इसमें दिक्कत है, ये देखो सर, करो जल्दी जल्दी, चलो निकालो भैया, निकालो पानी, निकालो पानी, निकालो भाई, पानी निकालो, समय नहीं है मेरे पास, पानी निकालो जल्दी जल्दी, पानी बाहर होना चाहिए नहीं तो लड़ाई हो जाएगी आज, ठीक है सर। ये फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा है, ये अल्फा कार्बन, इससे OH निकल गया सर। लेकिन इस बार दिक्कत है, मैंने कहा क्या दिक्कत है सर, इस बार ये भी बीटा है, ये भी बीटा है, तो सर इससे भी हाइड्रोजन निकल सकता है, इससे भी निकल सकता है, तो सर दो कंपाउंड बन सकते हैं। मैंने कहा एक काम करो, बना लो दो कंपाउंड। एक बार अपन किसको बीटा मान लें सर, एक बार इसको बीटा मान लेते हैं, तो यही आएगा डबल बॉन्ड। देखो जरा, C H three C H two C H, इसका ओ एच क्या, सिंगल C H two, two क्यों आया? क्योंकि इससे हाइड्रोजन ले लिया, और अगर ले लिया तो भैया बीच में देखो एक वैलेंसी खाली है, खाली है कि नहीं है, एक दो तीन, एक दो तीन, तो ये लग गया डबल बॉन्ड। ठीक है सर, अब एक काम करो, इसको बीटा हटाओ, इसको ले लो बीटा, इसको ले लो बीटा, तो अब डबल बॉन्ड बीच में जाएगा। देखो जरा, C H three C H double bond C H C H three, ये बन के आएगा, बिल्कुल आएगा कि नहीं आएगा? अब सर अगर दो कंपाउंड बने हैं तो कोई एक मेजर होगा और कोई एक माइनर होगा, कैसे पता चलेगा कौन मेजर है कौन माइनर है? तो मैंने कहा यहीं पर एक रूल आता है जिसको कहते हैं सेटजेफ रूल, आपसे पेपर में नहीं पूछेगा, लेकिन सेटजेफ रूल बोलता क्या है ये बात भी इंपॉर्टेंट है। तो सेटजेफ रूल बहुत प्यारा है सर, एकदम दुलारा है सर, है ना, एकदम दुलारा है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वो ये बोलता है कि सर हम उस अल्कीन को प्रेफर करेंगे जो ज्यादा अल्काइल ग्रुप से जुड़ा होगा। अब देखो यहां पर ये अल्कीन है, कितना अल्काइल, अल्काइल ग्रुप जुड़ा, एक ही तो जुड़ा एथाइल, ये अल्कीन है, कितने अल्काइल ग्रुप जुड़े हैं? दो, एक ये मिथाइल एक ये मिथाइल, तो कौन सा ज्यादा फायदेमंद है? वो वाला, इसीलिए अपन उसको मेजर कहते हैं और इसको माइनर कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका मेजर। हम्म, अरे हाँ, इसको कहेंगे मेजर और ये जो है ये कहलाएगा माइनर। समझे क्या नहीं समझे? समझे क्या नहीं समझे? जल्दी बोलो, समझे क्या नहीं समझे? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, समझे क्या नहीं समझे? नहीं समझे? समझे क्या नहीं समझे? समझ गए ना, बिल्कुल ठीक है सर। चलो एक आपको देता हूं भैया, कमेंट सेक्शन में बताना क्या होगा, कमेंट सेक्शन में बताना क्या होगा, कमेंट सेक्शन में बताना है क्या होगा, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। आ, डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, 170 और 443, ये कमेंट सेक्शन में बताना है कौन कौन बताता है। मैं भी तो देखूं सर किसमें कितना है दम, दम के रखना कदम, बिल्कुल भाई बहुत तेजी में रखना है कदम अपन को। चलो आगे सुनो क्या है, डिहाइड्रेशन टू अल्कीन्स था ना, अरे ये क्या पढ़ लेते हैं एक बार। Alcohols on reaction with concentrated H2SO4 और H3PO4 और catalyst such as anhydrous ZnCl2 और alumina loses the water molecule and forms alkene. उसने अल्कीन बना लिया भैया। चलो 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 भाई, 443 केल्विन याद रखना बस, 443 केल्विन याद रखना बस। चलो, द ईज ऑफ डिहाइड्रेशन सबसे बढ़िया टर्शरी में होता है, फिर सेकेंडरी में, फिर प्राइमरी अल्कोहल में। The dehydration always follows Saytzeff rule, मैंने सेटजेफ रूल अभी बताया आपको, <coughs> बताया ना, ठीक है। गैस फेज की जब मैं बात करता हूं तो alcohol are heated with alumina to give alkenes. ये देखिए एल्यूमिनियम ऑक्साइड के साथ रिएक्शन करवाता है और आपको यहां से क्या मिल जाता है, अल्कीन्स मिल जाता है। कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आती है। जल्दी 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 जल्दी, बिल्कुल बढ़िया तरीके से हो गया, हो गया डन। क्या बोलती पब्लिक, क्या बोलती पब्लिक, जल्दी बताइए। चलो सर, ये इसका सेकंड पार्ट। अभी अगर आपको याद हो तो बस याद कर लो सर, मैंने अभी जो रिएक्शन करवाई 170 डिग्री सेंटीग्रेड पे कराई थी, जिसको मैंने कहा था 443 केल्विन। अब एक रिएक्शन होगी 140 डिग्री सेंटीग्रेड पे, जो होगी 413 केल्विन। सर इंपॉर्टेंट है, अल्कोहल ये डिहाइड्रेशन ही होगा बस। अब जो होगी उसमें अल्कोहल एक्सेस में होगा, अल्कोहल क्या होगा, एक्सेस में होगा। बस ले आओ सर, ले आओ जल्दी। चलो अबे ले आए करो रे। चलो excess concentrated H two S O four एक सौ चालीस डिग्री सेंटीग्रेड 413 केल्विन। ठीक है, दोनों लिखवाता हूं मैं, मैं बताता हूं कैसे होता है। पहले आप इतना लिखो, पहले आप इतना लिखो जल्दी, पहले आप इतना लिखो जल्दी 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 जल्दी, बिल्कुल बढ़िया तरीके से लिखने वाले हैं सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन डन डना डन डन करूं। चलिए अब देखो सर, सर ये आपने दो बार ले लिया ना सर, हाँ ये हो गया, फिर ये कोई दिक्कत, दो बार ले लिया ना, ठीक है। ये OH, ये देखो निकाल दिया, पानी बाहर, क्या बचा CH3 CH2, फिर O CH2 CH3, क्या हो गया, ईथर तैयार हो गया। समझ में आया? ईथर तैयार हो गया, समझ में आया? बिल्कुल सेम है, बिल्कुल गजब है, गजब बोले तो एकदम झकास। चलिए देखिए, if alcohol are in excess then ether was form, then ether are form. 140 degree, sir important लिख लो। ये नीचे एल्यूमिना वाला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन याद रख लेना इथेनॉल की एल्यूमिना से कराते हैं 200 डिग्री पे तो भी ईथर बन जाता है, लेकिन ऊपर वाली बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी लिखो, जल्दी लिखो, जल्दी फटाफट नोट डाउन करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है। जल्दी जल्दी जल्दी, हो गया? चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, डन, ठीक है, डन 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 डन, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर। हुआ क्या नहीं हुआ? हो गया ना, पक्का ना, हंड्रेड परसेंट गारंटी, मान लू आपकी बात, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक, बढ़ जाए आगे, चलो चलिए। Note, at 170 degree or above dehydration occurs and around 140 degree ethers are formed when concentrated HNO3 is used. ठीक है, यहां पर एक चीज लिखना, अगर 170 डिग्री पे कराते हैं तो इथीन बनता है, क्या बनता है? इथीन बनता है। और अगर 140 पे कराते हैं तो ईथर बनता है। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। When concentrated H2SO4 is in excess, alkene are formed, and when alcohol are in excess, then ether are formed. Then ether are formed. ये टेम्परेचर और ये एक्सेस के उस पे भी आपको याद रखना है। ठीक है, जल्दी। 170 पे इथीन डबल बॉन्ड आता है, 140 पे आपका ईथर आता है। ठीक है, अल्कोहल के एक्सेस पे ईथर आता है और कंसंट्रेटेड H2SO4 के एक्सेस पे अल्कीन आता है। हाँ, इथीन मत लिखो, वही मैं कह रहा था, यहां अल्कीन लिखो, क्या अल्कीन बनेगा, क्या बनेगा? अल्कीन बनेगा। डन। चलो अब आता है सर ऑक्सीडेशन। क्या आता है? ऑक्सीडेशन। आ जाओ, चलो भैया ऑक्सीडेशन पे बात कर लेते हैं सर, मजा आएगा सर जी, यह बहुत तगड़ा है। चलिए सर, सर हमेशा याद रखना, अगर आपको ऑक्सीडेशन करना है, ठीक है, ये तो आपको ऑक्सीजन देना पड़ेगा, ठीक है, ऑक्सीजन देना पड़ेगा, ठीक है सर जी। देखिए जरा, तो ये एक ऑक्सीजन जाएगा, इसके पास लग जाएगा, लग जाएगा ना, देखो ये OH, ये OH और ये H, डन। अगर आप देखें तो एक कार्बन पे दो अल्कोहलिक ग्रुप आ गए। दो अल्कोहलिक ग्रुप क्या करेंगे भैया? अनस्टेबल, तुरंत पानी निकलेगा, निकाल निकाल जल्दी निकाल। ये सी, अगर मान लो इसमें से पानी निकालना है तो क्या करेंगे सर? सर पानी निकालना है तो क्या करेंगे मैं बताता हूं ना, इसका पूरा OH ले लो, इसका H ले लो, उड़ा दें तो ये बचा सिंगल बॉन्ड, ये बचा H। अब आप देखो तो कार्बन की एक वैलेंसी फ्री हो गई, हाइड्रोजन की भी हो गई, दोनों के बीच में क्या आ जाएगा? डबल बॉन्ड आ जाएगा। और डबल बॉन्ड आ गया तो क्या कहलाएगा सर? एल्डिहाइड। डबल बॉन्ड आ गया तो क्या कहलाएगा? एल्डिहाइड। क्या बोलती पब्लिक, क्या कहलाएगा? एल्डिहाइड। क्या कहलाएगा सर जी? एल्डिहाइड। ठीक है सर, मैंने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है, एल्डिहाइड आ गया ए वन, बोले तो झकास। ठीक है सर, फिर से अगर ऑक्सीडेशन हुआ तो, <laughs> तो ये कहां जाएगा? इधर इसके पास, इसके पास जाएगा तो C H three C H two C double bond O और ये बन जाएगा O H। Sir जी कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया। क्या बन गया? Carboxylic acid. क्या बन गया सर जी? Carboxylic acid. चलिए भैया, भैया बोले तो झकास, भैया बोले तो एक तरफा, भैया बोले तो झमाझम, ये आ गया अपना। सर यहां पर एक बात समझाऊं, सर आपका तो ऑक्सीडेशन पे ऑक्सीडेशन होता चला गया, एक बार यहां हो गया, एक बार यहां हो गया। सर अगर मान लो हमें एल्डिहाइड पे गाड़ी रुकवानी है, हम राजधानी में नहीं बैठे हैं, हम एकदम है ना मालगाड़ी में बैठे, हर जगह माल रुकता रुकता उतरता हुआ चल रहा है, तो मैंने कहा भैया उसके लिए लगेगा आपको वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अगर आपको एल्डिहाइड पे रुकना है तो आपको लेना पड़ेगा वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, वीक वाला। कौन सा? Weak oxidising agent. और वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है सर बता दो जरा। वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है हमारा जैसे पीसीसी, सीआरओ3, ये सब हमारे वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। और अगर आपको यही गाड़ी पहुंचानी है तो फिर आप ले लो सर स्ट्रॉन्ग, किसी की नहीं सुनता है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट।
क्या क्या होते हैं? KMnO4, K2Cr2O7 और एक मैंने और पढ़ाया था, लेकिन आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएंगे वो एक और क्या था। मैं भी आपको फंसाते हुए चलूं ना यार थोड़ा सा, आप लोग हमेशा मेरे ही मजे लेते हो क्यों, तो आज मेरी बारी। लो भैया, स्ट्रॉन्ग में मैंने तीन नाम लिखवाए थे, KMnO4, K2Cr2O7 और तीसरा क्या था वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। The oxidation of alcohol is used to distinguish between primary, secondary and tertiary alcohol. ये प्राइमरी अल्कोहल था सर, ये प्राइमरी अल्कोहल था। चलो भाई जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल जल्दी। डन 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 डन, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो हो गया, ठीक है। ये आ जाओ भैया secondary alcohol. Sir secondary alcohol की बात कर लेते हैं। नारन नारन ना ना नारन नारन ना, मैं आपको कहता हूं सर डरने का नहीं। क्या सर डरने का नहीं? ओ ओ ओ, पहले बताओ सेकेंडरी अल्कोहल है क्या नहीं? सर बिल्कुल सेकेंडरी है, हमें दिख रहा है, हमें दिख रहा है सर ये मेन कार्बन एक दो कार्बन जुड़े सेकेंडरी अल्कोहल है, ठीक है। तो सेकेंडरी अल्कोहल का क्या करवा रहे हैं? ऑक्सीडेशन। सर इसमें तो कोई भी डाल दो, KMnO4 डाल दो, CrO3 डाल दो, कोई भी डाल दो, यहां के लग जाएगा। वो जो हाइड्रोजन बचता है ना उसी पे अटैक होता है भाई का। ये देखो, अगर आप प्यार से देखो तो नीचे H था, वहां पर O आ गया। सर आपने पढ़ाया था, अब आप ही अपना रूल तोड़ रहे हो। आपने पढ़ाया था किसी भी कार्बन पे दो अल्कोहलिक ग्रुप अगर आ गए तो भैया वो तो अनस्टेबल हो जाएगा। ये देखिए दो आ गए, तो मैंने कहा निकालो ना पानी। मैंने कहा भैया मैंने आपको बताया था पानी कौन निकालेगा, निकालो पानी, फेंक के मारो बाहर। चल रहे भाई निकल, चल रहे भाई बाहर निकल, बाहर निकल, पानी निकालो। ठीक है, क्या बचा? ये बचा सर। अब आप देखो तो कार्बन की भी एक वैलेंसी फ्री, ऑक्सीजन की भी एक वैलेंसी फ्री। ये लीजिए सर, डबल बॉन्ड आ गया कीटोन।
सर ये बन गया कीटोन, ये देखिए सर ये बन गया कीटोन। अब सर आगे और नहीं हो सकता, मैंने कहा बेटा हो तो जाएगा लेकिन हाइड्रोजन है ही नहीं, हाइड्रोजन है ही नहीं। लेकिन अगर ऑक्सीडेशन जबरदस्ती करे, नहीं तेरे को तो करना ही पड़ेगा, वो कहेगा भैया नहीं हो पाएगा, क्या चाह रहे हो, तेरे को तो करना ही पड़ेगा, भैया नहीं हो पाएगा क्या चाह, अरे करना पड़ेगा। तो अगर अब आप जबरदस्ती करोगे तो जबरदस्ती में कुछ नहीं होगा, आपको मिक्सचर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा जब आप बहुत ज्यादा जबरदस्ती कर दो। नहीं तो अगर आप सिंपल सी बात देखो तो कीटोन पे गाड़ी रुक जाएगी, कीटोन पे फाइनली स्टॉप हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा सही जा रहा है। तो मतलब जब भी अपन सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो सर आपका क्या बनता है, कीटोन बनता है। प्राइमरी में पहले एल्डिहाइड और एल्डिहाइड के बाद कार्बोक्सिलिक एसिड, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन। मैंने कहा ठीक है, सही जा रही है गाड़ी। देखो secondary alcohol are oxidise to ketone by chromic anhydride, जिसको अपन कहते हैं CrO3, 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 जिसको अपन क्या कहते हैं CrO3। कोई दिक्कत तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? चलो भाई थक गए, बहुत देर से लगे हैं, हम्म हम्म कोई बात नहीं। CrO3 हो गया, डन। चलो सर टर्शरी का होता ही नहीं है, कहां से होगा सर? अब अगर आप जबरदस्ती की बात करोगे तो फिर सर कुछ भी हो सकता है। फिर तो ये देखो, पहली बात तो नहीं होता ऑक्सीडेशन, क्योंकि सर एच ही नहीं है। अब आप लगो नहीं तेरे को तो करना ही पड़ेगा, दुनिया लुटा देंगे, दुनिया हिला देंगे, तो फिर भैया मिक्सचर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड बात खत्म, मिक्सचर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड बात खत्म। वैसे तो होता ही नहीं है टर्शरी अल्कोहल का। तो देखिए tertiary alcohol do not undergo oxidation reaction under strong reaction condition such as strong oxidizing agent KMnO4 and elevated temperature cleavage of various carbon-carbon bond takes place and a mixture of carboxylic acid containing lesser number of carbon atom is formed. तो मिक्सचर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड आपको मिलने लगता है। क्या मिलने लगता है आपको? मिक्सचर्स ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड आपको देखने को मिलता है। मैंने कहा ठीक है sir, mixtures of carboxylic acid आपको देखने को मिलता है। मैंने कहा ठीक है, डन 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 डन, हो गया। जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, जल्दी, घबराने वाली बात नहीं है सर। हो गया, ठीक है। चलो क्या आ रहा है sir? Dehydrogenation with hot copper, copper के साथ डिहाइड्रोजनेशन। डिहाइड्रोजनेशन का मतलब क्या होता है ये बता दो। Removal of hydrogen. Dehydrogenation का मतलब होता है रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। मैंने कहा आ जाओ, लो प्राइमरी अल्कोहल देखो, दिख रहा है प्राइमरी अल्कोहल ही देखो भैया, याद रखना कॉपर 300 के साथ रिएक्शन होती है, कॉपर 300 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ रिएक्शन होती है सर। ये किसके साथ होती है? कॉपर 300 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ। डिहाइड्रोजनेशन का मतलब दो हाइड्रोजन निकलेंगे, एक तो OH में से निकलेगा और एक यहां से निकल गया। बिल्कुल सर, ये दोनों को हटा दो, क्या बचा? C ऊपर H, दिख रहा है, सिंगल बॉन्ड O। अब सर ये यहीं पर डबल बॉन्ड बना लेगा, तो देखिए एल्डिहाइड बन गया सर। तो जब भी प्राइमरी अल्कोहल का आप डिहाइड्रोजनेशन कराओगे in the presence of copper, आपको एल्डिहाइड मिलेगा सर, आपको एल्डिहाइड मिलेगा सर, बिल्कुल एल्डिहाइड मिलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको एल्डिहाइड मिलेगा, आपको एल्डिहाइड मिलेगा, लिखवा लो, आपको एल्डिहाइड मिलेगा, लिखवा लो, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कहीं से कहीं तक। आपको क्या मिलने वाला है? एल्डिहाइड मिलेगा, बिल्कुल 101%। क्या मिलेगा सर? एल्डिहाइड मिलेगा आपको बिल्कुल 101%। कब? जब प्राइमरी अल्कोहल को आप लेंगे यहां से। किसको लेंगे बेटा? प्राइमरी अल्कोहल के लेंगे तब की बात कर रहा हूं। अगर सेकेंडरी अल्कोहल ले लिया तो क्या सर? अगर सेकेंडरी अल्कोहल ले लिया तो क्या? मैंने कहा देखो ना, मैं आपको हर चीज बताने को तैयार हूं, आप बस थोड़ा सा तो दिमाग लगाओ मेरे साथ, ठीक है। सेम डिहाइड्रोजनेशन ही करवाना है ना, ये देखो निकाल दो, ठीक है, ये देखो क्या बन गया, क्या बन गया? कीटोन। क्या बन गया सर जी? कीटोन। क्या बन गया सर जी? कीटोन। बिल्कुल सर कीटोन तैयार है। तो जब भी सेकेंडरी आपके पास अल्कोहल होगा तो आपका कीटोन बनेगा सर, डिहाइड्रोजनेशन। क्या बनेगा? कीटोन। और अगर प्राइमरी हुआ तो क्या बनेगा? एल्डिहाइड। बेटा ये सब आपके नेक्स्ट चैप्टर में भी काम आएंगी, इसीलिए बोल रहा हूं थोड़ा अच्छे से, थोड़ा अच्छे से दो दिल बना दो सर, थोड़ा अच्छे से दो दिल बना दो सर, दो दिल, ये लीजिए सर, दो दिल हो गए, ये लीजिए दो दिल हो गए सर।
दो दिल हो गए सर, दो। डन, दो दिल हो गए जरा, डन। ये सेकेंडरी अल्कोहल हो गया, ये टर्शरी अल्कोहल हो गया और ये आपका प्राइमरी अल्कोहल हो गया। प्राइमरी अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल और टर्शरी अल्कोहल पे बात करने वाला हूं। डन, आ जाओ टर्शरी अल्कोहल। अब बताओ सर, है दम टर्शरी अल्कोहल का कुछ करने की आपको? है दम तो बता दो भैया, कुछ कर पाओगे टर्शरी अल्कोहल का? मैंने कहा कुछ नहीं कर पाएगा कोई, चांस ही नहीं है कुछ उखाड़ पाएगा कोई टर्शरी अल्कोहल का, क्योंकि सर इसका एच है, आप क्या इससे एच ले लोगे? नहीं सर, कुछ और करना पड़ेगा। तो सर टर्शरी अल्कोहल का डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रोजनेशन नहीं होता। चलो सर बच गए, कहीं तो बच गए, कहीं तो बच गए, कोई दिक्कत नहीं। कहता रुको, हाँ बताओ सर क्या हुआ? भाई डिहाइड्रोजनेशन नहीं होता, लेकिन डिहाइड्रेशन होता है। इंपॉर्टेंट केस है, पेपर में पूछता है। टर्शरी के अल्कोहल का कॉपर 300 में क्या होगा सर? हाइड्रोजन नहीं निकलेगा, पानी ही निकल जाएगा। और फिर गा लेना आप गाना क्या, पानी पानी, ये OH और यहां से एक H ले लो, ले लो, यहां से एक H ले लिया CH2 और नीचे CH3। Carbon के पास एक वैलेंसी कम लग रही है, लगाओ ऊपर डबल बॉन्ड, ये लो सर अल्कीन तैयार है, अल्कीन तैयार है, अल्कीन तैयार है सर, चेक कर लो। तो प्राइमरी का डिहाइड्रोजनेशन होता है, एल्डिहाइड बनता है। सेकेंडरी का डिहाइड्रोजनेशन होता है, कीटोन बनता है। और टर्शरी का डिहाइड्रोजनेशन नहीं होता, डिहाइड्रेशन होता है। क्या होता है सर? डिहाइड्रेशन होता है। तो ये लीजिए आपका तीसरा दिल भी तैयार है। अरे यार दिल अच्छा नहीं बन रहा, ये लो, ये लो, ये लो, तैयार है दिल, ये लो दिल तैयार है। पांच पांच पांच, चलिए भैया पांच दिल नहीं सर, तीन दिल बनाने थे, तीन दिल बनाने थे। ये लिखिए सर। और इससे आप प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी अल्कोहल का डिस्टिंग्विश भी कर सकते हैं। अगर एल्डिहाइड मिला तो प्राइमरी, कीटोन मिला तो सेकेंडरी, और अल्कीन मिला तो टर्शरी, और अल्कीन मिला तो टर्शरी। क्या बोलती पब्लिक, क्या बोलती, क्या बोलती, जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ क्या बोलती? कुछ नहीं बोलती, कुछ नहीं बोलती, कुछ नहीं बोलती। चलो आगे चलती, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लेती, ठीक है। चलिए, हाँ हाँ हाँ, reaction with halogen acid, reaction with halogen acid, ठीक है sir, reaction with halogen acid, मैंने कहा ठीक है sir, reaction with halogen acid, मैंने कहा ठीक है सर, ठीक है भैया, ये रहा अल्कोहल प्लस कोई भी हेलोजन एसिड ले लो, HCl वगैरह, इसकी रिएक्शन करवाओ बेटा एनहाइड्रस ZnCl2 से, एनहाइड्रस ZnCl2 से। मैंने कहा ठीक है सर। पता है क्या होता है बेटा, ये देखो, ये H2O बाहर, ये बनाएगा CH3CH2OH, हम्म, CH3CH2Cl plus H2O। बस याद रखना इसको हीट करना पड़ेगा तभी होगी, इसको हीट करना पड़ेगा तभी होगी, नहीं तो ये नहीं होगी। <coughs> इसको, इसी रिएक्शन को, ये जो होते हैं ना ये वाले, इनको, इनको ल्यूकास रिएजेंट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? ल्यूकास रिएजेंट के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकास रिएजेंट के नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल जाना जाता है सर। किससे जाना जाता है? ल्यूकास रिएजेंट के नाम से। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं, आप ल्यूकास रिएजेंट आप बोल रहे हो तो मान लेता हूं मैं आपकी बात। किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकास रिएजेंट, बिल्कुल सर, ल्यूकास रिएजेंट। और सर पता है ल्यूकास टेस्ट क्या होता है? जैसे ये प्राइमरी ने करा ना, ये बन गया, ये जो बनाता है ना हेलोअल्केन, ये सर क्लाउडनीनेस देता है। जब भी आपके टेस्ट ट्यूब में बनेगा ना तो इसमें से ऐसे ऐसे फुहारे से निकलेंगे, ऐसे धूल धूल टाइप का, मतलब धूल नहीं, वेपर्स टाइप के दिखेंगे, क्लाउडनीनेस, इसको टर्बिडिटी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टर्बिडिटी। सबसे बढ़िया तरीके से रिएक्शन करता है टर्शरी अल्कोहल। अगर आप टर्शरी की बात करोगे सर, सबसे तेजी से रिएक्शन करता है, एकदम तूफान मचाते हुए, कहता है मैं आ रहा है, मैं आ रहा है, मैं आ रहा है। ये देखो सबसे जल्दी रिएक्शन करता है भैया, ये इसको उड़ा देता है, ये देखो ये ये बन गया आपका, सबसे जल्दी करता है। अगर सेकेंडरी होता है तो उसको लगभग पांच मिनट लगता है रिएक्शन करने में, और प्राइमरी तब तक हीट नहीं करता जब तक नहीं करेगा जब तक आप उसको हीट ना दो। तो सर ल्यूकास टेस्ट जो होता है, टर्शरी अल्कोहल जल तुरंत टर्बिडिटी दे देता है, और जो सेकेंडरी अल्कोहल होता है उसको पांच मिनट लगते हैं टर्बिडिटी देने में। और जो हमारा प्राइमरी अल्कोहल होता है, जो हमारा प्राइमरी अल्कोहल होता है भैया, उसको जब तक हीट ना करो वो आपका टर्बिडिटी या क्लाउडीनेस नहीं देगा। जल्दी लिख लो, जल्दी लिख लो, जल्दी लिख लो, जल्दी, बिल्कुल जल्दी लिख लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हो गया, जल्दी लिखो, जल्दी, डन। चलो अब पढ़ो। <clears throat> The order of reactivity of the hydrogen halide is HI, HBr, HCl, HF is generally unreactive. सबसे जल्दी HI करता है सर, जल्दी टूटता, बॉन्ड लेंथ बड़ी है ना, जल्दी टूटेगा, जल्दी रिएक्शन करेगा। And the order of reactivity of alcohol is tertiary, secondary and primary. Tertiary सबसे जल्दी टर्बिडिटी, ये पांच मिनट बाद, और ये जब तक हीट ना करे, जब तक हीट ना करे, ठीक है सर, जब तक हीट ना करे। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। क्लियर, डन, कर दें इसको कंप्लीट, कंप्लीट कर दें। लीजिए सर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं बढ़िया तरीके से। सर यही बात अपन ने करी, यही बात अपन ने अभी करी है। क्या करी है? The mixture of HCl and anhydrous ZnCl2 at room temperature is called Lucas reagent. क्या कहते हैं सर जी इसको अपन? ल्यूकास रिएजेंट, ठीक है। And the reaction is referred to a Lucas test, और इसी को अपन ल्यूकास टेस्ट के नाम से जानते हैं। क्या पढ़ाया था मैंने अभी? <clears throat> टर्शरी अल्कोहल सबसे जल्दी देता है और यहां पर तैयार करता है टर्बिडिटी। क्या तैयार करता है? टर्बिडिटी। जो सेकेंडरी अल्कोहल होता है उसको पांच मिनट लगता है टर्बिडिटी देने में भैया, ये तुरंत दे देता है इसको पांच मिनट। और जो प्राइमरी अल्कोहल है वो तब तक नहीं देगा जब तक आप उसको हीट ना करो। अगर आपने हीट ना किया तो टर्बिडिटी मिल जाएगी, हीट किया तो टर्बिडिटी मिल जाएगी और नहीं किया तो नहीं मिलेगी। ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर एकदम?
कैसा सर? क्लियर एकदम, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। चलो, appearance of white turbid solution, tertiary alcohol gives Lucas test instantly and secondary alcohol give it after some time and primary alcohol do not give this test. जब तक नहीं देगा जब तक आप उसको हीट ना करो, अगर हीट कर दिया तो फिर वो टेस्ट दे देगा। हीट करने पे टेस्ट आपको मिल जाएगा किसका? प्राइमरी अल्कोहल का भी, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। जल्दी डन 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 भाई, फटाफट नोट डाउन करो तो अच्छा लगे, फटाफट नोट डाउन करो तो अच्छा लगे, मजा आना चाहिए थोड़ा सा बढ़िया तरीके से। क्लियर है इतना? तो एक बार भैया सेशन को लाइक करते चलेंगे, एक बार सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे, बिल्कुल झकास। चमका के नहीं चमका, एक बार कमेंट सेक्शन में चमका जरूर लिखेंगे भाई। ये सब तो चलते रहना चाहिए ना बीच बीच में, रुकने का नहीं बिल्कुल। जल्दी चमका लिखने का, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो आगे, बहुत बेसिक सी रिएक्शन है, किसके साथ? Thionyl chloride. सर सबसे बढ़िया रिएक्शन, मैं कहता हूं हेलो अल्केन बनाने के लिए इससे बढ़िया रिएक्शन मार्केट में है ही नहीं। क्या sir? Thionyl chloride, SOCl2। Sir ji commercial process है ये हेलो अल्केन बनाने की। सर ऐसा क्यों, आपने क्यों कह दिया कमर्शियल? मैंने कहा पिरिडीन के प्रेजेंस में। देखो सर, SO और एक O क्या बना लेगा? SO2 प्लस H और Cl क्या बना लेगा? HCl। साथ में क्या बचा? CH3, CH2 और Cl। सर ये बन गया आपका हेलो अल्केन। क्या बन गया सर आपका? Halo alkane. लेकिन यहां पर दो बातें इंपॉर्टेंट है। क्या दो बातें इंपॉर्टेंट है? SO2 यहां से निकल गया गैस बनके, HCl यहां से निकल गया गैस बनके, तो आपका सिर्फ प्योर फॉर्म में कौन मिल गया? Halo alkane. प्योर फॉर्म में कौन मिल गया? Halo alkane. इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। जल्दी नोट डाउन करेंगे, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, जल्दी नोट डाउन करेंगे फटाफट, एक नंबर तरीके से। इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है प्योर फॉर्म में। जल्दी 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 हो गया डन। SN2 मैकेनिज्म दिखाता है ये, छोटा है ना SN2, कोई प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी वगैरह नहीं है। चलो बाकी आप जानते हो सर, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से करवा रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होती यहां पर, है ना। सिंपल सी बात देखिए क्या है, ये है इसके साथ। तो सर होता क्या है, थोड़ा समझाएंगे हमको? मैंने कहा समझा देंगे ना सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंटली अगर आप जानते हो, ये प्लस ये माइनस, ये प्लस ये माइनस, ये प्लस वाला इसके पास और ये वाला इसके पास, बस खत्म। देखिए ओ एम जी आई ये बन गया, और सी एच थ्री के साथ एच जुड़ जाएगा, क्या बन गया सी एच फोर, मतलब आपका मीथेन तैयार है, आपका मीथेन तैयार है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देख लो सर, आपका मीथेन तैयार है, देख लो सर जल्दी, बिल्कुल बिंदास तरीके से देख लो, आपका मीथेन तैयार है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, जल्दी। मेरे हिसाब से तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, मेरे हिसाब से तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। डन। चलो ये देखिए सर, क्या कहलाते हैं, action of acids, action of acids. Sir क्या हो रहा है, इनडायरेक्टली हम ऑर्गेनिक एसिड्स या इनऑर्गेनिक एसिड्स की बात करते हैं, सिर्फ हेलोजन एसिड्स को छोड़ के। तो हम बेसिकली यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन करवा रहे हैं, किसके साथ, अल्कोहल के साथ। तो आप लोग जानते हो सर एक फ्रूटी स्मेल आती है, आ, स्वीट स्मेलिंग स्मेल मिलती है आपको, जिसको अपन विनेगर का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं, विनेगर का। देखिए सर आपने ये पढ़ा है सर, कहाँ टेंशन लेते हो आप यार, मैं आपको बस इतना कहता हूं दिमाग मत लगाओ ज्यादा, बस मेरे साथ काम करो। ये देखिए मैं हमेशा आपको यही कहता हूं, बस आप लोग को मेरे साथ काम करना है। ये क्या कहलाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड, और ये क्या कहलाता है सर जी, एल्कोहल कहलाता है क्या नहीं। थोड़ा सा एसिडिक मीडियम डाल दो मतलब H two S O four, acidic medium डाल दो मतलब एच टू एस ओ फोर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्या होगा सर, सर पानी निकल जाता है क्योंकि ये एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। मान लो इसका OH ले गया और इसका H ले गया, ठीक है, क्या बन जाएगा H2O, क्या बन जाएगा H2O, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्लस यहां पर क्या है CH3, C double bond O, और आगे क्या हो जाएगा O, और फिर जुड़ जाएगा CH3। Sir इसको अगर आप प्यार से देखो, इसको अगर आप प्यार से देखो तो इस व्यक्ति को आप जानते हो, इसको कहा जाता है ईस्टर, और यही होती है स्वीट स्मेलिंग स्मेल, इसी की स्वीट स्मेलिंग स्मेल होती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसका नाम लिखना चाहे तो हो जाएगा मिथाइल इथेनोएट, और इस रिएक्शन को, इस रिएक्शन को कहा जाता है ईस्टरिफिकेशन, इस रिएक्शन को कहा जाता है ईस्टरिफिकेशन। क्या कहते हैं सर, ईस्टरिफिकेशन, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, ईस्टरिफिकेशन, ईस्टरिफिकेशन। जल्दी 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 जल्दी, बिल्कुल बढ़िया तरीके से जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी भाई, मजा आना चाहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए यहां पे। डन, पक्का क्लियर है? हो जाए तो बताएंगे जरूर। चल हाँ, reaction with ammonia, reaction with ammonia, मैंने कहा ठीक है सर ये भी करवा देते हैं। देखिए, when a mixture of vapors of an alcohol and ammonia are passed over heated alumina at 360 degree centigrade, a mixture of primary, secondary and tertiary amines is produced. देखो सर बिल्कुल इजी रिएक्शन, अब जरा ध्यान से समझना। ये है अमोनिया को मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या? ऐसा लिख सकता हूं क्या? लिख सकता हूं। अब देखो, अब देखो ये H, ये OH क्या बना लेगा? H2O, ये जुड़ जाएगा, क्या बन जाएगा? RNH2, क्या बन जाएगा? RNH2। मैंने कहा ठीक है सर। फिर से इसकी रिएक्शन करवा दो, किसके साथ? अल्कोहल के साथ। मैं बस आपको बता रहा हूं कैसे होगा ये। तो देखो देखो देखो, एक H और फिर से एक OH, क्या बना लेगा? H2O, और क्या बचा? R, N के साथ एक H जुड़ा है और ये वाला जो R है वो भी यहां आके लग गया। अब देखिए N से दो R लग गए तो इसको कहते हैं सेकेंडरी अमीन, ये मैंने पढ़ा है आपको। और यहां पर एक ही लगा है तो इसको क्या कहेंगे? Primary amine. Very good. फिर से करा दो ROH के साथ। अब देखो प्यार से आप लोग, फिर फिर किसके प्रेजेंस में? Al2O3। Very good sir. जब तक आपका अल्कोहल रिपीट होता जाएगा आपका अमीन बनता चला जाएगा। तो देखिए ये OH और ये OH, ये R भी वहीं लग जाएगा, तो ये बन जाएगा R3N। इसको कहेंगे टर्शरी अमीन, इसको कहेंगे टर्शरी अमीन। बिल्कुल जल्दी नोट डाउन करिए, ये देखो जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कोई भी दिक्कत हो तो बताइए। मेरे हिसाब से तो एकदम चिल, बिल्कुल चिल, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन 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 डन, हो जाए तो बताइएगा जरूर। क्लियर है पक्का? चलिए आगे। हाँ अब थोड़ा एसिडिक नेचर की बात करते हैं, वो भी देख लेते हैं सर। रिएक्टिविटी ऑर्डर, पहली बात तो सर <coughs> अपन एसिडिक नेचर की बात करें तो सर ये लोग बहुत लेस एसिडिक होते हैं। कौन? अल्कोहल। जो अल्कोहल होते हैं कैसे होते हैं? बहुत लेस एसिडिक होते हैं। अल्कोहल जो होते हैं वो कैसे होते हैं? लेस एसिडिक होते हैं, बिल्कुल बहुत ज्यादा लेस एसिडिक। हमने कहा ठीक है सर, ऐसा क्यों सर? वाटर से भी कम एसिडिक होते हैं। अब समझो ना सर, हमेशा एसिड कैसे पहचानते हो आप? H plus देने के स्टाइल से। किसके स्टाइल से? H plus देने के स्टाइल से। और आप ये जानते हो कि जो ऑक्सीजन होता है ये इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, ये बॉन्ड खींचेगा, तो अगर ये इस बॉन्ड को अपनी तरफ खींचेगा तो इसका ये चला जाएगा और पानी में ये क्या दे देगा? H plus दे देगा। मतलब पानी में क्या ये H plus दे देगा। लेकिन जब इसकी बात आएगी तो ये भी इसको खींचेगा, लेकिन उससे पहले ये जो है आर, आर बोले तो अल्काइल चेन, ये होती है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। क्या होती है? Electron donating group. और अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है तो ये इसको इलेक्ट्रॉन दे रहे होंगे, अगर इलेक्ट्रॉन देंगे तो ये बेचारा फिर इसकी बलि नहीं चढ़ाएगा, थोड़ी देर रुक जाएगा। तो इस केस में H plus उतनी तेजी से नहीं आता है, और H plus अगर उतनी तेजी से नहीं आएगा तो भैया आप ये मान के चलिए इतना ज्यादा एसिडिक नहीं है, इसलिए water is more acidic as compare to alcohol. बस बात ये आती है कि सर फिर भी थोड़ा बहुत है, तो हम कंपेयर करते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल में। तो बेटा बिल्कुल प्यार से सुनेंगे, देखो अगर मैं आपसे primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol की बात करूं तो देखो जरा बिल्कुल ध्यान से देखना, ये प्राइमरी मान लो, ये सेकेंडरी मान लो, ये टर्शरी अल्कोहल मान लो। तो सर क्या होता है, इस अल्कोहल को देने वाले के लिए ये कार्बन है, इस कार्बन से कितने लोग जुड़े हैं? दो, मतलब ये सेकेंडरी कार्बन है, दो लोग इलेक्ट्रॉन देंगे। यहां कौन सा कार्बन है? प्राइमरी कार्बन है, एक ही लोग इसको इलेक्ट्रॉन देंगे। और यहां पर कौन है? टर्शरी कार्बन है, मतलब तीन लोग इलेक्ट्रॉन देंगे। तो अगर तीन लोग इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो ऑक्सीजन बढ़िया, अरे भैया पैसा ही पैसा है, काहे के लिए हाइड्रोजन को तोड़ा ताड़ी करो, तो ये हाइड्रोजन को देगा ही नहीं, इसलिए ये सबसे कम एसिडिक होगा। सेकेंडरी में दो जगह से इनकम सोर्स आ रही है लेकिन एक जगह से नहीं आ रही, तो इसके कंपैरिजन में ज्यादा एसिडिक और इधर पे ये, तो प्राइमरी सबसे ज्यादा एसिडिक होता है और टर्शरी सबसे कम एसिडिक होता है, ये आपको याद रखना है। ये देखिए मिथाइल हाइड्रोक्साइड सबसे ज्यादा, फिर प्राइमरी, फिर ये आपका, और फिर ये, यहां पर टू लगाइएगा, ये सेकेंडरी है। एसिडिक नेचर की बात करें तो भैया वाटर सबसे ज्यादा एसिडिक, फिर उसके बाद अल्कोहल, फिर उसके बाद ट्रिपल बॉन्ड, और फिर ये अमोनिया एसिडिक स्ट्रेंथ, ऐसा चलता जाता है। Alcohol are less acidic than water and neutral for litmus paper and gives H2 with active metals. ठीक है, हम थोड़ा बहुत उसको एसिडिक की उपाधि दे देते हैं, बट वो लायक नहीं है कि उसको हम एसिडिक नेचर का बोल दें।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, एक तरीके से क्या बोला जाए। ठीक है, डन, पक्का, क्लियर है। चलो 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 चलो, एक नंबर, आगे बढ़ जाएँ, पक्का। चलिए पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी। कर लिया स्क्रीनशॉट, बढ़िया, डन, आगे बढ़ जाओ। चलो सर, चलिए सर, अब बात करेंगे फिनॉल की। फिनॉल को जानते हैं या नहीं जानते? सर मेरे को तो एक नंबर जानता हूं मैं तो, बढ़िया दोस्त वोस्त है मेरा, कोई दिक्कत क्या आती है, मिलता मिलता रहता हूं मैं। फिनॉल फिनॉल फिनॉल, इसकी कई सारी प्रोसेस होती है बनाने की सर। फिनॉल भाई चैप्टर तीन पार्ट में क्लासिफाई है आपको, अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर। ठीक है, सबसे बड़ा पार्ट अल्कोहल है, फिर फिनॉल है और फिर ईथर है। ठीक है, फ्रॉम क्यूमीन, भैया क्यूमीन से बनाएंगे। किससे बनाएंगे? क्यूमीन से बनाएंगे। मैंने कहा ठीक है बना देंगे, लेकिन पहले क्यूमीन क्या होता है ये तो बताओ। मैंने कहा अब भी बताता हूं सर। बेंजीन, इसकी रिएक्शन प्रोपीन के साथ, किसके साथ? प्रोपीन के साथ। तो अब आप जानते हो क्या होगा, ये एक बॉन्ड टूटा तो एक इसका फ्री, एक इसका फ्री। <coughs> भैया अमीर कौन है? ये वाला, तो इसके पास H लग जाएगा, इसके पास ये लग जाएगा, तो ये हो जाएगा CH3। ये इसको कहते हैं क्यूमीन। तो पहले क्यूमीन बनाना जरूरी था, और उसको गलत मत बोलना तुम लोग, है ना, नहीं तो तुम लोग कुछ और बोलने लगो, अरे सर ये तो मैच कर रहा है किसी से, ये क्यूमीन थोड़ी है, ये क्यूमीन थोड़ी है, ये क्यूमीन थोड़ी है, ऐसा चालू मत हो जाना। बिल्कुल, ये अपना क्यूमीन। जरा एक बार कमेंट सेक्शन में क्यूमीन लिख दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी जल्दी। बिल्कुल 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 लिख दिया क्यूमीन। अब देखो सर मैं करवाता हूं कैसे होता है ये। हाँ, अब इसकी रिएक्शन क्या होती है बेटा, ऑक्सीजन से करवाई जाती है। ओ ये पेंसिल बड़ी कैसे हो गई रही, देखो ये था, ये था क्या नहीं था? हाँ सर ये तो था बिल्कुल ठीक है। अब क्या होता है समझना जरा, बात को समझने की कोशिश करना, अगर समझोगे नहीं तो फंस जाओगे, समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। इस CH3 को यहां लगाओ, लगाया, ऑक्सीजन ऐड किया ना, तो दोनों ऑक्सीजन ऐसे, ये परऑक्साइड की लिंकेज है। किसकी लिंकेज है? परऑक्साइड की। ये बहुत अनस्टेबल होता है, बहुत ज्यादा अनस्टेबल होता है, तुरंत टूटेगा। क्यूमीन हाइड्रोपरऑक्साइड कैसे टूटेगा आप सुनना, ऐसा। तो ये वाला पार्ट और ये OH इधर आ जाएगा, फिनॉल बना लेगा। देखो कितने प्यार से फिनॉल बन गया। ओहो। अब बाकी क्या बचा सर? देखो ना, CH3 ऊपर CH3 और double bond O, sir ketone बन गया, सर कीटोन बन गया। देख लो एक बार, एक बार देख लो, कीटोन बन गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्या बन गया सर? कीटोन बन गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है, कीटोन तैयार है, कीटोन बन गया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहां पे, बिल्कुल बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलो देख लेते हैं। Cumene is oxidized with oxygen into cumene, cumene hydroperoxide <coughs> in presence of a catalyst. This is decomposed by dilute H2SO4 into phenol and acetone. देखिए फिनॉल और एसीटोन तैयार है, फिनॉल एंड एसीटोन तैयार है, फिनॉल और एसीटोन तैयार है, फिनॉल एंड एसीटोन तैयार है। चलो भैया आगे, डाउस प्रोसेस। सर ये फेवरेट है, सर ये तो फेवरेट है सर, इसका तोड़ तो मार्केट में है ही नहीं, बिल्कुल सर इसका तोड़ तो मार्केट में है ही नहीं। सबसे ज्यादा अगर फिनॉल बनाया जाता है तो इसी से। कुछ मत करो, उठा के इसको पटको NaOH में, 620 केल्विन के आसपास होता है, 673, 300 एटीएम ऐसा करके, ठीक है। कुछ नहीं होता, पहले तो ध्यान से सुनना, ये H और ये Cl गायब, क्या बनेगा? ONA। इसको याद रखना, इसको कहते हैं सोडियम फिनॉक्साइड। क्या कहते हैं बेटा? Sodium phenoxide. और अब सबसे सिंपल बात, कभी भी Na हटाना हो, कभी भी इस Na को हटाना हो, डाइल्यूट HCl में डाल दीजिए, डाइल्यूट HCl में डाल दीजिए, तो क्या होगा? NaCl हट जाएगा और ऊपर H लग जाएगा और आपका फिनॉल तैयार है। भैया जल्दी लिखेंगे कमेंट सेक्शन में डाउस प्रोसेस, जल्दी, एकदम झपाक प्रोसेस डाउस प्रोसेस, एकदम झपाक प्रोसेस डाउस प्रोसेस।
एकदम झपाक प्रोसेस, डाउस प्रोसेस। जल्दी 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 फटाफट हो जाए तो बताइएगा जरूर। <coughs> हो गया, डन। चलिए आगे चलते हैं। फ्रॉम बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, भैया मेरे पेपर में क्वेश्चन था ये, मेरे ट्वेल्थ के पेपर में क्वेश्चन था फ्रॉम डाइजोनियम सॉल्ट। पता है कैसा था? When diazonium salt is reacts with water, warm water, what will happen? तो सुनिए, डाइजोनियम सॉल्ट तो याद है ना, N2Cl। वार्म वाटर की बात हो रही है, वार्म वाटर मतलब गर्म पानी, तो ये H2O और हीट, H2O और हीट, तो यहां हो जाएगा H प्लस और OH माइनस, ठीक है। अब ये H और ये Cl क्या बना लेगा? HCl। क्या बना लेगा? HCl, और साथ में क्या निकल जाएगा? N2। और अब बेंजीन के ऊपर क्या लगने वाला है वो सुन लो। <coughs> देखो ये पूरा गया, HCl गया, N2 गया, अब क्या बचा? OH बचेगा कि नहीं बचेगा? OH इसके ऊपर लग जाएगा। सर जी फिनॉल तैयार है। तो मेरे पेपर में तो भाई आपके में तो सीधे रिएक्शन पूछ रही है ऐसी, मेरे में तो पेपर में आ गया था कि क्या बनेगा, मैंने कहा यार ठीक है क्या कर सकते हैं, तो नाइट्रोजन गैस निकल जाएगी। When benzene diazonium chloride is warm, phenol is obtained with evolution of nitrogen gas. Evolution of nitrogen gas. जल्दी देखो, जल्दी देखो भैया, जल्दी। डन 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 डन, बिल्कुल बढ़िया तरीके से हो गया, डन। चलिए ये भी अच्छा है, वेनेडियम ऑक्साइड ऑक्सीडेशन करवा रहे हैं सर। सर देखो आप सब लोग जानते हो कि बेंजीन के हर एक कोने पे H होता है। हम क्या कर रहे हैं, वेनेडियम ऑक्साइड कैटलिस्ट के प्रेजेंस में हमने क्या करवाया सर जी, ऑक्सीडेशन। तो इस रिएक्शन को याद रखना सबसे आसान है, पता है क्यों? ये O जाएगा इसके पास लग जाएगा H के पास, बस आपका फिनॉल तैयार है। मैं बस आपको पता है सारी रिएक्शन इसलिए बता रहा हूं कि आपको कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत की बात ना हो, कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, कहीं भी कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं होनी चाहिए। चलो जल्दी लिखेंगे। सर टेम्परेचर थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, जैसे कि आ, कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस की, जैसे डाउस प्रोसेस, आपकी रीमर टीमर रिएक्शंस हो गई, कोलबेस रिएक्शंस हो गई, इन सब के जो प्रोसीजर्स होते हैं ना वो थोड़े से इंपॉर्टेंट होते हैं, वो थोड़ा सा ध्यान में रखने होते हैं। सॉरी प्रोसीजर नहीं, टेम्परेचर याद रखते हैं, बाकी चल जाता है। अब आ जाओ भैया, क्या करने वाले हैं, फिनॉल का हेलोजनेशन।
तो ठीक है सर, ऑर्थोपैरा बनता है क्योंकि ये भी ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग होता है। कैसा होता है सर? ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ब्रोमीन के साथ ले लिया। <coughs> एक बात याद रखना, क्लोरोफॉर्म या CS2 के प्रेजेंस में है ना, ब्रोमीन वाटर नहीं है, वाटर होता तो तीन जगह लगेगा अभी, ठीक है। जब ये लोग होंगे ये नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं, ये लोग जो होते हैं इनको अपन कहते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट, तो ऑर्थोपैरा लग जाएगा। क्या लग जाएगा सर? ऑर्थोपैरा। एक बार बी आर ऑर्थो पे, फिर एक बार बी आर पैरा पे, बस। ये देखो, एक बार ऑर्थो पे और एक बार पैरा पे, ये देखो, एक बार ऑर्थो पे और एक बार पैरा पे। बिल्कुल सर, अगर वाटर होता, ब्रोमीन के नीचे वाटर एक्वस होता तो फिर तीन जगह लगता, टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल। जल्दी जल्दी हो गया, डन, पक्का। ये देखिए, कहा था ना मैंने, अगर ब्रोमीन वाटर होगा तो। ये देखो, ये phenol B R two, bromine water, water है तो भैया एक बार यहां, एक बार यहां और एक बार यहां, ये बी आर, ये बी आर, ये बी आर, दिख रहा है? इसी को कहते हैं टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल, जिसको अपन कहते हैं व्हाइट पीपीटी। व्हाइट पीपीटी बनता है सर इसका, क्या बनता है? व्हाइट पीपीटी। ये इंपॉर्टेंट है सर दोनों, इसमें से एक आध पूछ सकता है, एक बार ब्रोमीन वाटर के प्रेजेंस में और एक बार ब्रोमीन प्लस सी एस टू और कार्बन क्लोरोफॉर्म के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में? क्लोरोफॉर्म के प्रेजेंस में, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसा है, डन। क्लोरोफॉर्म के प्रेजेंस में कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये रहता है। जल्दी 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 हो गया व्हाइट पीपीटी, व्हाइट पीपीटी, ठीक है। चलो आगे जाओ, नाइट्रेशन। सर नाइट्रेशन में भी आइए, अगर डाइल्यूट से करा रहे हो, डाइल्यूट HNO3 है तो ऑर्थोपैरा, अगर डाइल्यूट HNO3 है तो ऑर्थोपैरा। ये देखिए ऑर्थो और पैरा, ये बन गया आपका। और मेटा भी बनता है सर, 50% के अराउंड मेटा भी होता है। तीनों बनते हैं आपके, तीनों बनते हैं।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और अगर कंसंट्रेटेड होता, क्या होता सर? कंसंट्रेटेड। तो देखिए सर, मैंने कहा था ना, अगर कंसंट्रेटेड होता, बिल्कुल ध्यान से, अगर कंसंट्रेटेड होता तो तीनों पे लग जाता, यहां पे भी नाइट्रो, यहां पे भी नाइट्रो, यहां पे भी नाइट्रो, बिल्कुल। और ये हमारा होता है पिक्रिक एसिड। पिक्रिक एसिड क्या होता है सर जी? पिक्रिक एसिड, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर डाइल्यूट करा तो ऑर्थोपैरा, कंसंट्रेटेड करा तो sorry picric acid, two four six tri nitrophenol, ये बात इंपॉर्टेंट है सर। एक ब्रोमीन का और एक ये नाइट्रेशन वाला एच एन ओ थ्री का, दोनों का याद रखना है, नहीं तो लड़ाई हो जाएगी, नहीं तो जम के लड़ाई है, बाद में मुझसे मत बोलना, बाद में मुझसे मत बोलना, लड़ाई बहुत जम के हो जाएगी, एक नंबर तरीके से, एक नंबर तरीके से लड़ाई हो जाएगी, नहीं तो। <coughs> जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल। चलिए, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, फेवरेट मेरी, फेवरेट भैया, फेवरेट। <coughs> ये देखो, फिनॉल CH3Cl, क्या सर? CH3Cl, आ जाओ, एनहाइड्रस AlCl3, anhydrous AlCl3, ये OH, देखो इधर पे H होगा, इधर पे भी H होगा, तो एक बार यहां से HCl निकल के CH3 इसके ऊपर लग जाएगा, ये लग गया CH3 plus, ये OH ऊपर और यहां पर CH3 लग जाएगा। तो अगर ध्यान से देखें तो टू मिथाइल फिनॉल और फोर मिथाइल फिनॉल, वैसे तो दोनों क्रिजॉल हैं, क्या है क्रिजॉल? जब भी एक OH और एक CH3 होता है उसको क्रिजॉल कहते हैं। अब अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पे लगाए तो इसको अपन कहेंगे ओ क्रिजॉल, ऑर्थो पे लगाए, और यह कहां लगाए, पैरा पे लगाए, तो इसको अपन कहेंगे पी क्रिजॉल। इसको कहा जाता है Friedel Crafts alkylation. Alkyl group का जुड़ना मतलब फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। जल्दी नोट डाउन करिए सर, सर जल्दी नोट डाउन करिए। फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन ये आपके सामने है, जल्दी नोट डाउन करेंगे फटाफट, ठीक है। और पैरा वाला मेजर होता है, पैरा वाला मेजर होता है, ये बात याद रखना है। डन कर लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है सर। सल्फोनेशन में भी याद रखिएगा बिल्कुल, जब हम सल्फोनेशन कराते हैं तो H2SO4 लेते हैं। H2SO4 से हमें कौन सा ग्रुप मिलता है, SO3H।
तो ये एक बार ऑर्थो पे लगाएंगे और एक बार पैरा पे लगाएंगे, तो एक बार ऑर्थो पे और एक बार पैरा पे, बस सिंपल है। सर ये इतना ज्यादा नहीं पूछता है सर। 25 डिग्री पे आपको ऑर्थो वाला मिल जाता है, 100 डिग्री पे आपको कौन सा मिलता है, पैरा वाला। ये आपसे नहीं पूछता, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दिया कि कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप थोड़ा सा याद रखो। Sulphonation is not so important. हाँ सर, तेरे वास्ते 16-17 चांद सितारे तोड़ लाऊंगा गाना है ना, सारे इस पे सितारे ठोक दो भाई, इस पे तो ठोक दो, जितनी फुलझड़ियां हैं ठोक दो। इस रिएक्शन का नाम है कोल्बे। एक दिन बच्चा कहता अरे सर आपने वो बोलबे पढ़ाई थी ना, मैंने कहा भैया बोलबेस नहीं पढ़ाई थी मैंने, मैंने कोलबेज रिएक्शन पढ़ाई थी, ठीक है। तो भैया इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, कोलबे बोलबे, ठीक है, कोलबे बोलबे। चलो आगे बढ़े, देखते हैं अपन क्या कर सकते हैं इसके अंदर। मेरे हिसाब से चलना बहुत इजी है। फिनॉल NaOH के साथ, किसके साथ? NaOH के साथ, ध्यान से सुनेंगे, NaOH के साथ। तो <clears throat> क्या होने वाला है, ये OH, ये H, H2O बन के बाहर, Na ऊपर लग जाएगा। सर आपका फेवरेट सोडियम फिनॉक्साइड, आपका फेवरेट सोडियम फिनॉक्साइड देख लीजिए एक बार, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। सर लगभग 400 केल्विन के आसपास होता है, लगभग 400 केल्विन, ठीक है, ये आप मान के चलिए लगभग 400 केल्विन के आसपास। और यहां पर जो अपन डाल रहे हैं ना CO2 के साथ, किसके साथ? CO2। अब मेरी बात समझना बेटा थोड़ा, यहां पर एक H होता है कि नहीं होता है? तो ये रिप्लेस हो जाएगा, ये H इसके पास और सोडियम बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो यहां क्या बन गया देखो जरा, यहां क्या बन गया देखो जरा, ऊपर OH और इधर से H हट गया तो इधर खाली हो गया, तो इधर आ जाएगा COO, COO। अब वो कह रहा है मेरे पास तो कोई है नहीं, तो Na बोलता है मैं हूं ना, मैं हूं ना, ये आ गया Na। अब बात आती है सर हमें Na हटाना होता है, तो आपने पढ़ा है सर Na हटाने के लिए डाइल्यूट HCl ले आओ, बस एसिडिक मीडियम, एसिडिक मीडियम ले आओ, डाइल्यूट HCl ले आओ, एसिडिक मीडियम जो क्या करेगा Na को हटा देगा और H लग जाएगा। तो ये आपका OH ऊपर और यहां पर COOH, इसको कहते हैं two hydroxy benzoic acid, two hydroxy benzoic acid, benzoic, इसको कहते हैं सैलिसिलिक एसिड।
क्या कहते हैं? सैलिसिलिक एसिड। बिल्कुल बढ़िया तरीके से। ये है आपकी कोलबेज रिएक्शन, ये है आपकी कोलबेज रिएक्शन। बिल्कुल, इसको कहते हैं सैलिसिलिक एसिड। सैलिसाइक्लिक नहीं है, सैलिसिलिक एसिड। सर ये इंपॉर्टेंट है, कोलबेज इज इंपॉर्टेंट। <coughs> आ, आ, ये इधर इस कोने में मानता नहीं है। इंपॉर्टेंट रिएक्शन, ठीक है। कोलबे बोलबे खत्म, ठीक है। चलो आगे, चल अब बता आगे क्या बोलबे। तो ये खत्म करें, नेक्स्ट चलें आगे। चलिए ठीक है, डन सर, क्या कर सकते हैं। लो आ गई भैया, दो बहनें घूमती रहती हैं, रीमन टीमन, ठीक है। चलिए इनके बारे में बात करते हैं अपन। चलिए तो बात कर ले रीमन टीमन से। बिल्कुल बढ़िया रिएक्शन है सर। सर इस पे भी सोलह सत्रह चांद सितारे सब लगा दो, ठीक है, तेरे वास्ते। अरे हाँ ये देखो बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए सर। अगर दिक्कत हुई तो दिक्कत हो जाएगी बहुत बड़ी। चलिए अब क्या बोल रहा है ये जरा समझते हुए चलेंगे ना तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। देखिए फिनॉल क्या है? फिनॉल। अब इस फिनॉल की रिएक्शन सबसे पहले बेटा क्लोरोफॉर्म के साथ, किसके साथ? क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म क्या होता है? C H C L three. बढ़िया मजेदार, एकदम टकाटक, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब सुनिए सर, हमने पढ़ा है कि यहां पर H होता है, आपने सिखाया था। मैंने कहा ठीक है, मैं तो सिखाता रहता हूं बहुत कुछ, क्या दिक्कत की बात है। तो अगर देखें तो एक Cl और एक H उड़ा दे, उड़ा दो, तो ऊपर हो गया OH और यहां पर क्या हो जाएगा? CHCl2। क्या हो जाएगा? CHCl2। बिल्कुल, ये एक इंटरमीडिएट कंपाउंड है। क्या है सर? Intermediate compound. अब मैंने कहा इसको डालो NaOH के अंदर, फटाक से डालो NaOH के अंदर, देखते हैं समझते हैं। अब सुनना मेरी बात, ये जो H है ना ये हटेगा यहां से और Na इसकी जगह पे आएगा। चलो भैया सोडियम बाबू आ जाओ, ठीक है। यह हो गया ONA। क्या हो गया सर जी? ONA। मैंने कहा ठीक है सर। अब क्या, अब अगर आप प्यार से सोचो तो ये एक ये H और ये वाला H दोनों Cl को ले जाएगा और एक ही ऑक्सीजन बचा, अरे ये ऑक्सीजन बचा इसके पास आ जाएगा और ये बन जाएगा CHO। देखो इस तरीके से। एक और बात सुनो, यहां से दोनों Cl हट गए, एक Cl एक H के साथ, एक इसके साथ, Na इधर आ गया और ये O आ जाएगा इसके पास। बढ़िया तरीके से ये बन गया। अब मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर मेरे को Na हटाना है तो मैं क्या करूं, अगर मुझे Na हटाना है तो मैं क्या करूं? कुछ नहीं, कुछ नहीं, H plus डाल दो, H plus डाल दो। जैसे ही आपने डाइल्यूट HCl डाला, जैसे ही आपने डाइल्यूट HCl डाला, क्या डाला? डाइल्यूट HCl डाला, तो भैया सीधी सी बात है, ऊपर OH और यहां पर CHO, ये आपका कंपाउंड तैयार है, ये आपका कंपाउंड तैयार है। और इसको कहते हैं टू हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। क्या कहते हैं? टू हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। मैंने कहा ठीक है सर, क्या कहते हैं? Two hydroxy benzaldehyde. दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो यहां समझने की, इसको सैलिसल्डिहाइड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सैलिसल्डिहाइड। क्या बोला जाता है? सैलिसल्डिहाइड। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। और अगर आप इसकी जगह CCl4 ले लेते तो जो अपना कोल्बे में बना था ना वही बन जाता salicylic acid. Phenol on refluxing with chloroform and NaOH aqueous followed by an acid hydrolysis yield a O hydroxybenzaldehyde. O hydroxybenzaldehyde मतलब 2 hydroxybenzaldehyde. When CCl4 is used, salicylic बनता है। ये याद रखना है, ये याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन नीचे वाली लाइन इतनी कोई पूछता नहीं है, बस याद रखो कोल्बेस से सैलिसिलिक और रीमर टीमर से अगर आपने क्लोरोफॉर्म लिया है तो सैलिसल्डिहाइड। जल्दी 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 मजेदार तरीके से नोट डाउन करेंगे सर, मजेदार तरीके से नोट डाउन करेंगे तभी अच्छा लगने वाला है, तभी अच्छा लगने वाला है भैया, बढ़िया तरीके से। डन, जल्दी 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 हो गया, डन। ठीक है सर। सर अगर आपने बोल दिया तो फिर अपन को आगे ही बढ़ना पड़ेगा, आप क्या कर सकते हैं, रुकेंगे तो नहीं ना, रुक तो नहीं सकते ना, बिल्कुल नहीं रुक सकते, अपन ने कहा आगे चलना पड़ेगा, बिल्कुल डन। चलिए सर अब क्या आ गया, acidic nature of phenol. Sir phenol acidic होता है, फिनॉल एसिडिक होता है, आप मान के चलिए सर फिनॉल एसिडिक होता है, रीजन भी बता सकता हूं मैं क्यों। सर देखिए जो जितना जल्दी तरीके से H plus दे देगा वो स्टेबल होता है। अब जब ये H plus देता है सर तो ये बनाता है O minus, और ये जो है ये होता है फिनॉक्साइड आयन, और ये पता है स्टेबलाइज्ड होता है, कैसे? रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, क्योंकि बेंजीन है तो ये हो जाता है रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड। क्या हो जाता है? Resonance stabilised. फिनॉक्साइड आयन क्या हो जाता है? रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, इसीलिए ये एसिडिक है। वहीं अल्कोहल की बात करूं मैं तो अल्कोहल ये अगर है, अगर मैं इसका H प्लस हटाऊं तो क्या बनेगा? C H three C H two O minus, और अगर इसने H प्लस दे दिया तो सर इसको कहते हैं अल्कोक्साइड आयन, इसको कहेंगे अल्कोक्साइड आयन। लेकिन आप ये बताइए अगर ये अल्कोक्साइड आयन बन गया तो क्या इसके पास बेंजीन जैसा कुछ है? कॉन्जुगेट सिस्टम में नहीं है, तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज नहीं होता, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड नहीं होता, इसीलिए ये H प्लस देता ही नहीं है। इसीलिए phenol are more acidic than alcohol. आप इसको लिटमस उसमें डालिए, लिटमस सॉल्यूशन में ये कलर चेंज कर देगा, ये कलर चेंज नहीं कर पाएगा। इसको आप सोडियम मेटल के साथ करवाइए, हाइड्रोजन गैस निकलेगी, सोडियम फिनॉक्साइड बना लेगा, ये नहीं कर पाएगा, बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा, ये कुछ भी आप कर लो हंड्रेड परसेंट। आप इसको FeCl3 सॉल्यूशन के साथ डालिए, वॉयलेट कलर तैयार कर देगा, ये कुछ भी नहीं कर पाएगा। ये टेस्ट है दोनों के बीच में। <coughs> It turns blue litmus paper to red and reacts with alkali metals and alkalis to form their salt. कौन? फिनॉल। ये देखिए फिनॉल की रिएक्शन NaOH के साथ कराई, सोडियम फिनॉक्साइड प्लस वाटर। तो देखिए एसिड, एसिड ने बेस के साथ रिएक्शन करी, सॉल्ट प्लस वाटर बन गया। यहां पर इसने मेटल के साथ करी, मेटल के साथ करते हैं तो सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाती है, हाइड्रोजन गैस निकल जाती है। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। When proton is removed, phenoxide ion is formed which is more stable than phenol. भैया फिनॉल से भी ज्यादा स्टेबल होता है, मतलब आप समझ रहे हैं, इसीलिए कहते हैं कभी-कभी गिले शिकवे होने से पहले छोड़ देना चाहिए। भाई ने छोड़ दिया H plus को और पता चला कि ये तो मार्केट में और ज्यादा स्टेबल निकला, इसलिए phenoxide ion is more stable than phenol. जल्दी भाई, टाइम पास नहीं करना है, फटाफट नोट डाउन करना है, सटासट काम करेंगे एकदम। जल्दी जल्दी जल्दी, फुल तेजी में, फुल तेजी में, चलिए फुल तेजी में हो गया। यह था acidic nature of phenol, acidic nature of phenol. चलिए हाँ, ये देखिए अल्कोहल का, अल्कोहल हम बोलते हैं सर होता है लेकिन बहुत कम। देखिए ना, R O H N A के साथ कराया तो निकल तो जाती है हाइड्रोजन गैस, ठीक है। The cleavage of OH bond of alcohol depends upon the nature of alcohol. Depend करता है कि कैसा अल्कोहल है। Among the isomeric alcohol, types of alcohol आप जानते हो ना, primary, secondary and tertiary. Decreasing order of reactivity, मैंने क्या कहा था कि प्राइमरी अल्कोहल में एक ही बंदा इसको इलेक्ट्रॉन देने वाला, सेकेंडरी में दो है, टर्शरी में तीन है, तो वो काय के लिए हाइड्रोजन से छुड़ाएगा, और हाइड्रोजन से नहीं छुड़ाएगा तो भैया वो एसिडिक नहीं होगा। तो प्राइमरी अल्कोहल सबसे ज्यादा एसिडिक होता है, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी अल्कोहल, ये अपन थोड़ी देर पहले बात कर चुके हैं।
Reactivity can be explain on the basis of inductive effect plus I effect increases as, क्योंकि टर्शरी में प्लस आई इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है तो O क्या करेगा, S से छुड़ाएगा ही नहीं, H plus जाएगा ही नहीं, तो सबसे कम। इसमें दो लोग हैं तो इसके कंपैरिजन में H plus जल्दी जा सकता है और इधर पे सबसे जल्दी H plus जा सकता है, इसीलिए अपन बोलते हैं primary alcohol is more acidic as compare to secondary और टर्शरी। देखिए अगर इंडक्टिव इफेक्ट बढ़ेगा, आप तो लिख लो कहीं पर, प्लस आई इफेक्ट बढ़ा मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर ये बढ़ता है तो हमेशा एसिडिक एसिडिक स्ट्रेंथ या acidic nature decreases, acidic nature decreases. जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, फटाफट नोट डाउन करेंगे, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली है। मैंने कहा चिल, एकदम चिल, चील पील। कैसे सर? चील पील एकदम। चलो हो जाए पक्का, बढ़े आगे, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए ये देखिए सर, विलियमसन सिंथेसिस, जानते हो आप न्यूजीलैंड का कप्तान था भैया, अभी भी है क्या नहीं है? जल्दी कमेंट सेक्शन में बताना है कि नहीं है, कि चला गया है अभी भी। चलिए भाई, बेचारा यार बहुत तरस आता है आदमी को जब भी देखो, हंसता ही रहता है हारने के बाद भी, लेकिन अच्छा प्लेयर है। विलियमसन सिंथेसिस उनने नहीं बनाई थी रिएक्शन, लेकिन नाम रखा गया है तो अपन थोड़ा पढ़ लेते हैं भाई के बारे में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ईथर बनाने के काम में आती है सर, क्या बनाने के काम में आती है? ईथर बनाने के। कैसे बनता है ईथर अब भी देखते हैं सर, आ जाओ। सबसे पहले सर आप ले लो ऐसा सोडियम अल्कोक्साइड करके, है ना, दो कार्बन है तो सोडियम एथॉक्साइड ले लिया, मैंने कहा ठीक है सर। और आप ले लो अपना हेलो अल्केन, क्या ले लो आप अपना हेलो अल्केन, दिखा। अब आप जानते हो ये बहुत पुराने संबंधी हैं दोनों, हाँ जिगरी एकदम, पता है दोनों ने एकदम नैन मटकिया की है और दोनों ने कहा चलो अपन चलते हैं बाहर। भाई साहब गेट आउट, NaCl बना के घूम रहा है कहीं पर, NaCl बना के घूम रहे हैं कहीं पर। अब क्या बचा ये सोचो, पहले भैया साहब को ले आओ, बचा क्या नहीं? अब क्या बचा? CH3 ले आओ क्या नहीं? क्या हुआ, ईथर बना के नहीं बना? बन गया ना सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने कहा नाम लिख दो। ईथर में अगर आप जानते हो तो भैया इसको मिथॉक्सी कहा जाता है, ये चेन हो गई तो क्या हो जाएगा? मिथॉक्सी ईथेन।
क्या हो गया सर? मिथॉक्सी इथेन। कोई दिक्कत? आपका ईथर तैयार है, कोई दिक्कत नहीं। यह हमेशा SN2 attack करवाता है, मतलब SN2 reaction आपको देखने को मिलती है। This is most important method of formation of ethers. मैंने कहा था ना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड होती है ये, रुको। This is most important method for the formation of ether. और इसमें क्या होता है? Nucleophilic substitution reaction, also known as Williamson synthesis. क्या कहते हैं? Williamson synthesis. कौन सा अटैक करवाते हैं? SN2 attack करवाते हैं। SN2 attack by alkoxide ion on an alkyl halide. जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, जल्दी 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 फटाफट नोट डाउन करेंगे, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली है। Done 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 done. बिल्कुल तेजी में, बिल्कुल तेजी में छोड़ना नहीं है भैया। भैया पकड़ एकदम टाइट होनी चाहिए, पकड़ एकदम टाइट होनी चाहिए सर। अगर टाइट नहीं रही तो अपन दिक्कत कर जाएँगे, फिर फिर प्रॉब्लम हो जाएगी सर, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। चलो जल्दी जल्दी जल्दी, हो गया डन। चलिए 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 चलिए, क्या बोलते हो, बड़े? ठीक है सर, ये लीजिए reaction with halogen acid aromatic ether के साथ। पहले पहले किसके साथ? एरोमेटिक ईथर के साथ। चलो भैया, पहले एक काम करें, एरोमेटिक ईथर बनाएँ पहले, पहले एक काम करें, एरोमेटिक ईथर बनाएँ फिनॉल के साथ, बनाएँ एक बार। बिल्कुल सर, अगर आप देखें तो Cl और H क्या बना लेगा? HCl, और ये इसके पास जुड़ जाएगा। क्या कहेंगे इसको सर? इसी को तो मार्केट में नाम से जाना जाता है सर, इसी की तो कीमत है मार्केट में। क्या कहते हैं इसको सर? इसी को कहते हैं एनिसोल, एनिसोल, और इसी को कहा जाता है हम्म मिथॉक्सी बेंजीन।
एनिसोल, मिथॉक्सी बेंजीन, क्या कहा जाता है इसको सर? मिथॉक्सी बेंजीन, ये इंपॉर्टेंट है सर। क्या कहेंगे? एनिसोल, मिथॉक्सी बेंजीन, कोई दिक्कत की बात नहीं। अच्छा पहले मैं चाहता हूं सर इसके साथ नहीं, पहले मैं चाहता हूं इसके साथ नहीं, पहले मैं चाहता हूं अपन करते हैं एक बार नॉर्मल ईथर के साथ, फिर एरोमेटिक के साथ भी करेंगे, टेंशन नहीं लेना है। पहले नॉर्मल के साथ फिर एरोमेटिक के साथ भी करेंगे, टेंशन नहीं लेना है कि पहले एरोमेटिक का कर ही दे सर, वो बोल रहा है तो कर देते सर, आ जाओ आ जाओ, वो बोल रहा है तो कर ही देते सर, इंपॉर्टेंट है। ये देखो, अब बताओ क्या होगा, अब बताओ क्या होगा, क्या बनने वाला है। तो मैंने कहा सर <clears throat> ऑक्सीजन किसी का सगा नहीं है सर, मैं हमेशा कहता हूं ये आपने ऊपर टैग लगा के घूम रहा है शरीफ आदमी, लेकिन ये शरीफ आदमी है नहीं। जल्दी बता दो क्या होगा सर। ऑक्सीजन बोलेगा मेरे को फायदा कहां से है, ऑक्सीजन बोलेगा यार ये बेंजीन के साथ मेरा तो पार्शियल डबल बॉन्ड है और यहां सिंगल बॉन्ड है, तो मैं डबल बॉन्ड को क्यों तोड़ूं, मैं सिंगल बॉन्ड की बलि चढ़ा देता हूं ना। ये देखो ऐसा भाई साहब, समझे? और फिर यहां से भी ये टूट गया। अब एच जो है ये भी पता है शरीफ का <coughs> सॉरी शरीफ आदमी का जोड़ा लेके घूम रहा है, लेकिन ये भी हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जाना चाहता है, बिल्कुल उसी के साथ जाता है। तो यहां बनता है सर जी ये देखिए फिनॉल, और आपका ये बन गया एच आई, एच आई नहीं, क्या बना दिया आपने, सी एच थ्री आई। ये बनता है आपका कंपाउंड, ये बनता है आपका कंपाउंड। जल्दी जल्दी थोड़ा सोच लो, फटाफट सोच लो, फिर अगला दिखाता हूं मैं आपको। फटाफट सोच लो, फिर अगला दिखाता हूं मैं आपको, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन, जल्दी सोच लो, फिर मैं आपको अगला दिखाता हूं बढ़िया तरीके से। क्लियर है सर? ये तो इजी था, ये करके दिखाओ। मतलब आप ये कहना चाह रहे हो ऑक्सीजन हमेशा बड़े वाले के साथ जाएगा, ऐसा कहना चाह रहे हो आप? हमने कहा यार ऐसा हमने कहा तो नहीं है, लेकिन अगर आप मानना चाह रहे हो तो मान लो भाई, है ना। अगर आप मानना चाह रहे हो तो मान लो, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है। लो करो। तो सर यहां पे भी यही होगा, ये भाई साहब चले आएंगे तो ये बन जाएगा phenol plus C two H five I, यही होना चाहिए। C two H five I होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मैं ये आपको सारी चीजें बता रहा हूं, वन टू, जल्दी, यही होना चाहिए कि नहीं सर? होना तो यही चाहिए सर, होना तो यही चाहिए, बिल्कुल होना तो यही चाहिए। थर्ड, थर्ड, थर्ड क्या है वो बताते हैं अपन, थर्ड क्या है वो बताते हैं अपन। चलो आ जाओ। थर्ड है अपना, ध्यान से सुनना, ऐसा नहीं, थर्ड तगड़ा है। अब करके दिखाओ, अब करके दिखाओ जल्दी तो मैं मानू, अब करके दिखाओ जल्दी तो मैं मानू, जल्दी तो मैं मानू, जल्दी फटाफट। क्या होना चाहिए? <clears throat> क्या होना चाहिए सर? देखो <clears throat> आपने भी बताया जो बड़ा वाला होता है उसके साथ एच जाता है, तो सर बड़ा वाला तो ये दिख रहा है मेरे को, इसके साथ जाएगा एच। मैंने कहा नहीं, मैंने आपको क्या पढ़ा है, ऑक्सीजन अगर डायरेक्ट बेंजीन से जुड़ा है तो भैया उसका डबल बॉन्ड होगा, पार्शियल डबल बॉन्ड, और यहां पर ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड है। भैया दो डंडी जल्दी टूटेगी कि एक डंडी जल्दी टूटेगी? सर ऑब्वियस सी बात है एक डंडी जल्दी टूटेगी, तो कहां से टूटेगा बाबू? यहां से। और अगर यहां से टूट गया तो कर दो ना अलग, ये लो, ये एक हो गया और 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 ये एक हो गया। अब हाइड्रोजन किसका दोस्त है? सर जी ऑक्सीजन का दोस्त है, तो मैंने कहा ले आओ उसके पास, ये आ गया OH, मतलब ये टूटा और आई किसके पास चले जाएगा? इसके पास। कितना सुंदर है, कितना सुशील है, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी, कितना सुंदर है, कितना सुशील है, जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट करेंगे, फटाफट करेंगे भैया, जितना तेज हो सकता है, जितनी तेजी में हो सकता है फटाफट करेंगे। हो गया? डन, ठीक है। ये तीन आपको पता होना चाहिए। ये किसका है? एरोमेटिक ईथर का है, जब अपन हेलोजन एसिड से करवा रहे हैं। अब मैं आपको करवाता हूं नॉर्मल ईथर का, मतलब एलिफेटिक ईथर का। पहले इसको नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो फटाफट, जल्दी तेजी में, तेजी में नोट डाउन करेंगे, तेजी में, तेजी में, तेजी में। हो गया? डन। अब रुक जाओ आप, अपन एक काम करते हैं इसको, है ना, अपन आगे वाले पेज पे क्यों जाए? मैं सोच रहा था पहले पीछे वाले पे लिख लेते हैं, फिर मैंने कहा नहीं यार, नहीं यार, एलिफेटिक ईथर। तो कितना बढ़िया लिखा है, एक नंबर लिखा है। चलो आ जाओ, अब करके दिखाओ, अब करके दिखाओ भाई। ये तो बहुत सिंपल है, मारूंगा मैं कहीं से भी नहीं तो फटाफट। चलो सर ये तो कहीं से भी टूट जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहां से तोड़ दो, यहां से तोड़ दो, बराबर ही है। ठीक है सर। <coughs> ओ के साथ हमेशा एच, तो ये बन गया मिथाइल अल्कोहल और सी एच थ्री आई। बिल्कुल सही। नाम लिखना चाहो लिखो, लिखो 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 लिखो, मिथाइल अल्कोहल और आयोडोमीथेन, क्या हो जाएगा? आयोडोमीथेन। मैंने कहा ठीक है सर, ठीक है सर, सर थोड़ी गाड़ी आगे बढ़ाएं, मैंने कहा ठीक है। <clears throat> अब बताओ कहां से टूटेगा, अब बताओ कहां से टूटेगा। तो मैंने कहा सर एक बात समझिए, ये जो अपनी अल्काइल चेन होती है ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होती है। इस साइड से इसको एक ही कार्बन इलेक्ट्रॉन दे रहा था, इस साइड से इसको कितने दे रहा है? तीन। तो वो थोड़ा ये देख रहा होगा, अरे यार पीछे वाले काम के उन्हीं से जुड़े रहो, ए चल तू निकल निकल। तो कहां से टूटना चाहिए? ओहो, तो एच किसके पास? इसके पास। भाई देखो अपन क्या कह रहे हैं, अपन का आंसर सही होना चाहिए, बात खत्म। ये देखिए ये बनेगा, कोई तकलीफ इसके अंदर? इसके अंदर कोई तकलीफ? जल्दी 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 फटाफट, यहां तक कोई तकलीफ हो तो बताइए, कोई भी तकलीफ हो तो बता दीजिए यहां तक, जल्दी यहां तक कोई तकलीफ हो तो बता दीजिए। वैसे तो यहां तक चीजें क्लियर है, एकदम क्लियर है, डिक्टो डिक्टो क्लियर है सर जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप ये मान के चलिए तूफान मचा दिया गया है, बिल्कुल बिल्कुल तेजी में निकल लेना बेटा जिसको नहीं पढ़ना है, फुल तेजी में एकदम सटाक से, अभी गुस्सा बेकार है फिर बहुत तेजी में। चलो हाँ आप बताओ सर। सर ये तो मेरे को ऐसा लग रहा है सेकेंडरी आ गया एक साइड। हाँ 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 सही पकड़े, सही पकड़े, एकदम सही पकड़े, बस इसको थोड़ा सही कर ले। हम्म एकदम सही पकड़े हैं। अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये वाला पार्ट सेकेंडरी वाला है, और सर सेकेंडरी ज्यादा इलेक्ट्रॉन दे सकता है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही है। तो ऑक्सीजन कहां से जाएगा? फिर से वहीं से जाएगा। मतलब इनडायरेक्टली आप ये मान के चल लें कि जो बड़ा वाला साइज होगा वो हमेशा किसको लेके जा रहा है भैया? ऑक्सीजन को लेके जा रहा है। वो बोल ही रहा है कि भैया हम तो ऑक्सीजन को ही लेके जाएंगे और ऑक्सीजन के साथ एच जोड़ता ही है, बाकी जो बचा हुआ है वो किसके साथ जा रहा है? हेलोजन के साथ। इतना हम मान लें? मैंने कहा बिल्कुल मान लो, मैंने कहा बिल्कुल मान लो। चलो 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 चलो, बिल्कुल तेजी में चलो। <coughs> One two three, one two three, चलिए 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 चलिए, वन टू थ्री, बिल्कुल चलिए, डन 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 डन, हो गया। अब एक एक्सेप्शन जो आता है, जो पूछेगा, जो मिलेगा, बार बार मिलेगा, हजार बार मिलेगा, जल्दी लिख लो पहले, ठीक है। ये क्या कहते हो आप, इसको हम देखते हैं। कर लिया ना स्क्रीनशॉट पक्का? ले लो भाई, पहले स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि ये मैं बढ़िया लिखवाते हुए चल रहा हूं अच्छे से आपको। चलो हम्म बनाओ भाई बनाओ, मुझे चाहिए कमेंट सेक्शन में इसका आंसर। मैं एक मिनट का टाइम देने वाला हूं इस पे आपको, एक मिनट का टाइम है आपके पास इस पे, एक मिनट का टाइम है आपके पास, एक मिनट का। जल्दी दिमाग लगाइए, थोड़ा सा तेजी में दिमाग लगाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। डन हुआ, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, क्योंकि फिर अब मैं करवाऊंगा। मैं बस वेट कर रहा हूं कि आप लोग कर दीजिए तो जरूरी है। सर स्टार मार्क कर लीजिएगा। एक्सेप्शन, एक्सेप्शन तो नहीं है याद रखने के लिए, लेकिन ठीक है भैया, फिर भी आप लोग को एक्सेप्शन के पॉइंट से याद रहता है तो रख लीजिए। मैं आपको पूरा तरीका दूंगा भाई कि ऐसा क्यों हुआ। सर ये कार्बन कौन सा कार्बन है इस बार? सर टर्शरी कार्बन है। अब ऑक्सीजन तो इसी के साथ जाना चाहिए, नहीं जाता, क्योंकि मैंने क्या पढ़ाया है, टर्शरी क्या बना लेगा, कार्बोकेटाइन, और tertiary carbocation is more stable, is more stable. तो भैया वो ऑक्सीजन के साथ जाता ही नहीं, ऑक्सीजन को कहता है ले जाओ ये इलेक्ट्रॉन, ले जाओ, तुम भी क्या याद रखोगी, ले जाओ इलेक्ट्रॉन, भगा देता है भाग ऐसे करके। मैंने कहा ठीक है भाई, ले गए लो, ओ ले गई ले गई, ठीक है, क्या बोला भैया, ले गई ले गई, बिल्कुल। ये देखिए इलेक्ट्रॉन लेके ले गई ले गई ले गई, और अब यह क्या बचा, C H three C H two, और यहां पर O, भैया O के पास कौन आता है, H।
और आई कैसा होगा? आई माइनस। फिर फिर जैसे ये गाना गा रहा है, ले गई ले गई, तो उसने कहा रुक जा रे मैं आ रही हूं, और ये यहां पर आपका बन गया। तो जब भी टर्शरी कार्बोकेटाइन जैसा कुछ हो या टर्शरी कार्बन हो तो सर वो हेलाइड बनाएगा। अगर टर्शरी कार्बन जैसा कुछ है तो वो हेलाइड फॉर्म करेगा। क्या फॉर्म करेगा? हेलाइड फॉर्म करेगा। ये सिर्फ टर्शरी के लिए और किसी के लिए नहीं, सिर्फ टर्शरी के लिए भाई। बिल्कुल आप मान के चलिए किसके लिए है? टर्शरी के लिए है। कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, सिर्फ टर्शरी के लिए है, हंड्रेड एंड वन परसेंट याद रखना है, सिर्फ टर्शरी के लिए। हो गया, डन। कोई दिक्कत की बात तो नहीं है? मैंने कहा बिल्कुल नहीं है सर, चलने दो, चलने दो सर, चलने दो, बढ़िया जा रहा है, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर। किसकी बातें हैं? टर्शरी की बातें। <coughs> ठीक, डन, आगे बढ़ू। चलिए अब एक नेक्स्ट चीज दिखाता हूं, बढ़िया वाली, आ जाओ सर। कभी कभी पता क्या होता है सर, ये तो अभी आप करवा चुके हो, मैंने कहा रुक तो जा भाई, रुक तो जा, थांबा थांबा, अब एक्सेस वाला आएगा। एच आई काय में है? एक्सेस में। और जब भी एक्सेस में होता है मतलब यहां पर कितने बार है? दो बार। ये आता है, ये आएगा, या तो अगर एच आई हो तो पूरा करा दिया एच आई वाला, तो एक्सेस वाला भी आ जाता है बाबू। कैसा वाला आ जाता है? एक्सेस वाला। एक्सेस वाले में क्या है सर? एक्सेस वाले में देखो दो एच है एंड दो आई है, दो एच है और दो आई है। मैंने कहा ठीक है सर। सर इसमें दोनों साइड से तोड़ दो, चल रहे हैं, निकल निकल निकल, दोनों एच ऑक्सीजन को लेके चले आएंगे, क्या बना लेंगे? H2O। क्या बना लेंगे? H2O। और CH3I के साथ जुड़ जाएंगे तो ये बना लेंगे two C H three I, two C H three I. कोई तकलीफ, कोई दुख, कोई परेशानी अगर हो तो बताइए, मेरे हिसाब से तो क्लियर होगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट क्लियर होगा, कोई रोक नहीं सकता। एक बार ये करके दिखाओ, एक बार ये करके दिखाओ जल्दी। पहले सर क्या करके दिखाया आपने तो लिखा ही नहीं। अच्छा नहीं लिखा क्या? अरे मेरे को लगा लिख दिया यार, चल कोई बात नहीं, हो जाता कभी कभी ऐसा। ये लो एच आई, फिर से एक्सेस लिख दिया। एक्सेस का मतलब समझ जाओ, एक्सेस का मतलब समझ जाओ दिक्कत है। <coughs> एक्सेस का मतलब समझ जाओ दिक्कत है, मतलब कितने हैं? टू है। चलो करो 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 करो, जल्दी करो, बिल्कुल करो।
टू एच आई एक्सेस, बिल्कुल सही है। डन। कैसे होगा सर? कुछ नहीं, उड़ा देंगे दोनों साइड से, किसी को नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, तो यहां पर कितने होते हैं? दो एच एंड दो आई, यही होते हैं। तो फाइनली ये दो एच और ये ओ क्या बना लेगा? एच टू ओ प्लस एक बार C H three C H two I और फिर एक बार सी एच थ्री और आई, ये कंपाउंड बनेगा सर। नाम लिख दो सर, ये हो जाएगा इथाइल आयोडाइड, है ना। ये क्या हो जाएगा जल्दी बोलो, मिथाइल आयोडाइड, और ये आपका वाटर। कोई दिक्कत तो नहीं? क्यों चिंटू पिंटू क्लियर है कि नहीं है? बिल्कुल सर, एक तरफा क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं। Done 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 done, बिल्कुल। तो ये एक्सेस वाला भी आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है सर ये एक्सेस। एक्सेस इंपॉर्टेंट था इसलिए करवाना जरूरी था, नहीं तो बाद में तुम ही लोग बोलते सर बन नहीं रहा है, सर प्रॉब्लम आ रही है, दिक्कत आ रही है, कैसे होगा, क्यों होगा, ये सब बता दिया मैंने। ठीक है, डन। चलो जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी। चलो जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी, बढ़े आगे, पक्का, जल्दी बोलो। ये लीजिए sir, sir Friedel Crafts alkylation aromatic ether, sir यहां पर आता है सर, ये है ईथर के साथ, ईथर के साथ है सर, अल्काइलेशन करवाते हैं इसके साथ। ये रहा देखिए, एनिसोल के साथ, वो भी किसके साथ सर? एनिसोल। देखिए नारन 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 ना, हम जानते हैं यहां पर एच होगा और एक यहां पे भी एच होता है। ठीक है, किसके प्रेजेंस में सर? आप सभी जानते हो सर, एनहाइड्रस AlCl3। किसके प्रेजेंस में? एनहाइड्रस AlCl3। तो एक बार आपका मिथाइल ग्रुप यहां पर और एक बार मिथाइल ग्रुप आपका नीचे। देखो ये ये दिख रहा है। अब अगर आप इसको लिखें तो टू मिथाइल एनिसोल और four methyl anisole, sorry two methyl anisole और फोर मिथाइल एनिसोल, बिल्कुल सर टू मिथाइल एनिसोल और फोर मिथाइल एनिसोल, और ये होता है मेजर प्रोडक्ट, ये आपका मेजर प्रोडक्ट है और ये आपका माइनर प्रोडक्ट है। जल्दी देख लो, ये आपका मेजर प्रोडक्ट है और ये आपका माइनर प्रोडक्ट है। कोई दिक्कत की बात, कोई परेशानी वाली बात जल्दी बताओ, कोई प्रॉब्लम वाली बात, कोई परेशानी वाली बात जल्दी बता दो सर। मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होनी चाहिए। ठीक है सर, सर क्लियर है, समझ गए एक तरफा तरीके से। फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन एरोमेटिक ईथर के साथ, ठीक है, ठीक है, डन। चलो अब आता है असाइलेशन, इसलिए मैंने बी लिखा था उसको, ए लिखा था उसको मैंने। नारन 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 ना। असाइलेशन के लिए अपन लेते हैं इथेनोइल क्लोराइड। क्या लेते हैं sir? Ethanoyl chloride, acetoyl chloride होता है, इथेनोइल क्लोराइड। ठीक है सर, उसको कभी नहीं छोड़ेंगे। किसको? इसके बिना तो ये रिएक्शन हो ही नहीं सकती सर, कोई सवाल ही नहीं है इसके बिना ये रिएक्शन हो जाए। एनहाइड्रस AlCl3 जान है सर, एन एनहाइड्रस AlCl3 क्या है सर? जान है आपकी। चलो करने की कोशिश करो थोड़ा, तभी मजा आएगा, बिल्कुल बिंदास तरीके से, बिल्कुल बिंदास तरीके से मजा आएगा। क्या होने वाला है सर? कौन सा ग्रुप लगेगा? थोड़ा सोचो, सोचो भाई सोचो, कौन सा ग्रुप लगने वाला है, क्या हटेगा क्या लगेगा। देखो यार अल्काइलेशन मैंने बताया, असाइलेशन आपको बताना है कि असाइल ग्रुप क्या लगने वाला है। जल्दी एक मिनट के अंदर कमेंट सेक्शन में डाल दो, पहले जल्दी डाल दो जल्दी। चलिए करा, कुछ सोचा कि नहीं सोचा? अरे यार सर नहीं सोचोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी ना सर। देखो क्या होता है, मैं आपको एक बात बताता हूं, बिल्कुल सिंपल सी बात। अरे यार ये तो चला ही गया, पूरा ही हट गया, बैक आएगा क्या? नहीं, नहीं आ रहा। चलो कोई बात नहीं, फिर से लिख लेंगे सर, फिर से लिख लेंगे, फिर से लिख लेंगे, आ जाओ सर। ये ले लिया एनिसोल, किसको लिखवाया था यहां पर, जल्दी बोलो। <coughs> इथेनोइल क्लोराइड, क्या सर? इथेनोइल क्लोराइड, ठीक है सर। किसके साथ? एनहाइड्रस AlCl3, ठीक है सर। मैंने कहा बिल्कुल सही है, मैंने कहा बिल्कुल सही है। यहां देखो H, यहां देखो H, तो ये वाला जो ग्रुप है सर, ये एक बार, ये एक बार यहां पे अटैक करेगा और एक बार यहां पे अटैक करेगा, ठीक है, और HCl बन के निकल जाएगा। देखो सर, मैं करवाएगा, मैं करवाएगा, टेंशन नहीं लेना रे। ये वाला ग्रुप लगेगा तो क्या हो जाएगा? COCH3, बिल्कुल ये होगा। और यहां पे भी नीचे लग जाएगा COCH3, बिल्कुल। एक आपका बन रहा है पैरा और एक बन रहा है ऑर्थो। पैरा वाला मेजर होता है, आपको पता ही है, तो पैरा वाले को मेजर लिख दो, इसको माइनर लिख दो। अभी तो नाम लिखना है भाई, अभी तो नाम लिखना है, नहीं तो नाम नहीं हो पाएगा भैया, लड़ाई हो जाएगी बहुत जम के। सर इसको कीटोन ग्रुप कहते हैं, इसको ईथर ग्रुप कहते हैं। किसकी प्रायोरिटी ज्यादा होती है सर? कीटोन वाले की। कीटोन वाला ज्यादा पावरफुल है, तो काउंटिंग यहीं से होगी, वन और ये टू, तो ये हो जाएगा टू मिथॉक्सी। और जब मैं इसको छुपाऊंगा ना ऐसे, तो सर इसको कहा जाता है एसिटोफिनॉन, टू मिथॉक्सी एसिटोफिनॉन। बात समझ रहे हैं? क्या नाम होगा? टू मिथॉक्सी एसिटोफिनॉन। और इधर अगर मैं बात करूं तो इधर क्या हो जाएगा? Four methoxy acetophenone, four methoxy acetophenone. ये देखिए सर, और ये जो था ये असाइल ग्रुप आपका यहां पर जुड़ गया है, ये असाइल ग्रुप जुड़ गया, इसीलिए इसको कहा जाता है फीडल क्राफ्ट असाइलेशन, इसीलिए इसको कहा जाता है फीडल क्राफ्ट असाइलेशन। इधर भी जुड़ गया, ये देखिए फीडल क्राफ्ट असाइलेशन, इसीलिए इसको कहा जाता है फीडल क्राफ्ट असाइलेशन। कोई तकलीफ, कोई दुख, कोई दर्द, कोई परेशानी अगर हो तो बताइए, क्योंकि मेरे हिसाब से तो सब बढ़िया चल रहा है। जल्दी डन डन, अगर हो जाए तो बता दीजिएगा सर। ये हो गया आपका फीडल क्राफ्ट असाइलेशन। अब देखते हैं सर नाइट्रेशन और हेलोजनेशन भी है, नाइट्रेशन और हेलोजनेशन भी है, वो भी देखना जरूरी है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से देखना जरूरी है, नहीं तो मजा नहीं आएगा। ठीक है, डन, बढ़ू आगे। बिल्कुल सर, ये देखिए सर क्या आ गया, नाइट्रेशन। सर इंपॉर्टेंट है ये सब, आ जाओ, ये लीजिए ये हो गया मिथॉक्सी बेंजीन। क्या करवाना है? नाइट्रेशन। सर नाइट्रेशन क्या होता है? कुछ नहीं होता है। नाइट्रेशन कराने के लिए एच एन ओ थ्री ले आओ, वो भी कंसंट्रेटेड। सर वो तो हम ले आएंगे, लेकिन आप खुद बताओ नाइट्रेशन में तो इतना सारा लोग है, कौन कौन? हमें तो सिर्फ दो ही चीज चाहिए। क्या चाहिए हमको? हमको चाहिए यहां से NO2। क्या चाहिए? NO2। अब NO2 में एक N मिल गया, दो O मिल गए, मतलब एक O और एक H बच गया, और एक H इधर से निकलेगा, मतलब हमें भैया H2O molecule को रिमूव करवाना है, माइनस H2O। अरे वाह, माइनस H2O का मतलब समझते हो आप? मतलब आपको यहां पर कंसंट्रेटेड H2SO4 डालना पड़ेगा, कंसंट्रेटेड H2SO4 डालना पड़ेगा, तभी आपका H2O निकलेगा। तो ठीक है सर, तो एक बार नाइट्रो यहां लग जाएगा और एक बार नाइट्रो यहां लग जाएगा, हो गया नाइट्रेशन, कोई दिक्कत की थोड़ी बात है। मैंने कहा था नाइट्रेशन फट से हो जाएगा, इतनी क्या सोच रहे थे आप लोग। OCH3 वाला ये लग गया NO2 group, लग गया प्लस, ये ऊपर OCH3, ये लग गया नीचे NO2 group, और साथ ही साथ पानी निकल गया। ये देखो, ये हो गया नाइट्रेशन। इसको कहते हैं अपन नाइट्रेशन, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। इसको कहते हैं अपन नाइट्रेशन। क्या कहते हैं इसको अपन? नाइट्रेशन। ठीक है सर, आपकी बात समझ गए, आपकी बात समझ गए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब सर इसको लिखेंगे क्या? ये हो जाएगा टू नाइट्रो एनिसोल और ये हो जाएगा फोर नाइट्रो एनिसोल। बात समझ रहे हैं? ये हो गया टू नाइट्रो एनिसोल और वो हो गया फोर नाइट्रो एनिसोल। मैंने कहा डन, मैंने कहा done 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 done. Sir इसी को कहते हैं नाइट्रेशन, सर इसी को कहते हैं नाइट्रेशन। जल्दी नोट डाउन करिए, फिर आगे बढ़ता हूं। जल्दी जल्दी जल्दी, इसी को कहते हैं नाइट्रेशन। जल्दी जल्दी जल्दी, फिर आपको दिखाता हूं हेलोजिनेशन। एक हेलोजिनेशन भी बाकी है। डन हो गया, चलो ये देखिए सर हेलोजिनेशन। हेलोजिनेशन का मतलब बेटा हेलोजन का जुड़ना, बस। ये देखिए आपका OCH3 करवा दीजिए Cl2। अब यहां पर क्या होता है, कई कई बार F, FeCl3 के प्रेजेंस में हो जाता है, AlCl3 के प्रेजेंस में हो जाता है। इस तरीके से रिएक्शन होती रहती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, डन, इजी है। देखो यहां पर ऑर्थो पे भी जुड़ा है एक एच और पैरा पे भी जुड़ा है, तो बस एक बार यहां और एक बार यहां, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं है। मैंने कहा ना ये सिंपल इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, एक हट रहा है दूसरा लग रहा है, एक हट रहा है दूसरा लग रहा है, डन। ये OCH3 हो गया, ये Cl, यहां पे OCH3 हो गया और ये Cl, ये देखो तो ये हो जाएगा टू क्लोरो एनिसोल और यहां पर फोर क्लोरो, एक मिनट, एनिसोल, ठीक है, ये हो गया टू क्लोरो एनिसोल और ये हो गया फोर क्लोरो एनिसोल, बिल्कुल टू क्लोरो एनिसोल और फोर क्लोरो एनिसोल, कोई दिक्कत की बात <clears throat> क्लियर है? क्लियर है कि नहीं पहले ये बताओ। डन डना डन डन की नहीं? डन डना डन डन की नहीं? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, क्लियर है कि नहीं? फटाफट एक तरफा तरीके से, अगर कोई भी दिक्कत हो तो बताइए। मेरे हिसाब से तो यहां तक क्लियर होना चाहिए, डन क्लियर होना चाहिए, ठीक है, मान लें अपन क्लियर, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां तक। सर इसको कहते हैं अपन हेलोजिनेशन। तो <coughs> एनिसोल के साथ अपन ने क्या करा, एरोमेटिक, और अगर पहले मैं बात करूं नॉर्मल वाला, नॉर्मल वाला ईथर मतलब एलिफेटिक ईथर, दोनों के साथ पहले अपन ने हेलोजन एसिड के साथ करवा ली, उसमें अपन ने देखा एक्सेस के साथ भी और नॉर्मल हेलोजन एसिड के साथ। फिर अपन ने देखा कि फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन, फिर अपन ने देखा फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, उसके बाद अपन ने देखा भैया नाइट्रेशन, और उसके बाद लास्टली मैंने आपको क्या करवा दिया, हेलोजनेशन, बिल्कुल बढ़िया तरीके से, ठीक है सर। इसमें ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आता ही आता है, बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए हो गया हेलोजनेशन। तो सर यहां पर अपना ये वाला होता है समाप्त, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है। सर इस चैप्टर में अपन ने देखो अल्कोहल कर लिया पूरा बढ़िया तरीके से, फिनॉल देख लिया पूरा बढ़िया तरीके से, और सर ईथर देख लिया पूरा बढ़िया तरीके से। कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने दी है मैंने, कोई भी दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने दी है। मैंने कहा था बस पूरी जान से लगे रहना सर, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, बस पूरी जान से लगे रहना एकदम।
अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज एक बार बता देना, क्योंकि मेरे हिसाब से तो कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ए वन तरीके से सारी चीजें कवर करवा दी है मैंने। क्या करवा दिया सर? कवर करवा दी है, बिल्कुल कवर करवा दिए, कुछ ऐसा नहीं छोड़ा है जिसमें आपको कहीं से कहीं तक दिक्कत देखने को मिले। ए वन तरीके से सारी चीजें यहां पर हो गई। मैंने कहा ठीक है सर, फिर तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है सर, जब सारी चीजें हो गई तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। मजा आया तो एक बार लाइक और शेयर तो बनता है पूरे सेशन में, बढ़िया तरीके से लाइक और सेशन तो लाइक और शेयर तो बनता है। जल्दी, बिल्कुल जल्दी जल्दी जल्दी, बिंदास तरीके से लाइक और शेयर तो बनता है। जल्दी जल्दी जल्दी, तेजी में लाइक और शेयर तो बनता है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होनी चाहिए। जल्दी करेंगे, जल्दी एकदम बिंदास तरीके से, कोई प्रॉब्लम की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली है। कोई दिक्कत? यहां तक सारी चीजें अपन ने क्या कर दी है, एंड, एकदम एंड कर दी है, एकदम एंड कर दी है, कोई प्रॉब्लम की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। और अगर कहीं पर प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज बता दीजिएगा, अपन देख लेंगे ए वन तरीके से, शानदार और मजेदार तरीके से। ठीक है, done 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 done. कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? वैसे तो नहीं होनी चाहिए सर, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होगी, बस आप लगे रहिए ए वन तरीके से, आप लगे रहिए, कहीं पर भी कोई दिक्कत आए बताइएगा जरूर। ठीक है, तो क्लियर। तो यहां पर फाइनली अपना वन शॉट खत्म होता है अल्कोहल और फिनॉल का। जी हां, मैं हमेशा आपको कहूंगा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके चलिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं आपको आपके लिए ही दिक्कत होगी सर। जी हां, कल के आने वाले रिकॉर्डेड लेक्चर्स, लाइव लेक्चर्स, कोई भी इंपॉर्टेंट चीजें आप <coughs> सॉरी, कोई भी आपके लिए कस्टम वीडियोस, वन शॉट, जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस होंगे उनके बारे में इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिल पाएगी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। भैया लाइक और शेयर करना भी बहुत जरूरी है चैनल को, अगर नहीं कर रहे हो आप तो भैया फिर अपने रिस्क पे खेल लो, फिर अपने रिस्क पे खेल लो भैया। मैं तो आपको बोल चुका हूं कई बार, अगर आप नहीं मानोगे तो फिर मैं क्या कर सकता हूं, लेकिन जल्दी करिए, ठीक है, ई बुक्स और E-Notes ये भी आपको Magnet Brains प्रोवाइड कर रहा है। और क्या चाहिए सर? ये भी आपको Magnet Brains प्रोवाइड कर रहा है। बस आपका काम है पूरे तरीके से लगे रहना, पूरे तरीके से काम करते रहना। कहीं पे भी कोई दिक्कत आए तुरंत बताइए, बिल्कुल बढ़िया और शानदार तरीके से दोनों चीज डन हो जाएगी ए वन तरीके से। Hundred percent free watch, free watch मतलब सर जी सब कुछ फ्री में आपको देखने के लिए मिलता है। हाई क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है आपको बढ़िया और शानदार तरीके से। इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दो चैनल्स हैं आपके, आप जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। दोनों पे आपको 100% क्वालिटी एजुकेशन है, जिसमें इंग्लिश मीडियम पे cbsE और दिल्ली बोर्ड दोनों कवर करवाए जाते हैं। वहीं मैं हिंदी मीडियम की बात करूं तो cbsE दिल्ली बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड ये भी कवर करवाया जाता है ए वन तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश ये भी मिलता है। और सर इसके साथ साथ तो आप ये देखिए कि ये जो क्रैश कोर्स है एक तरफा तरीके से, पिछले साल आपने देखा ही होगा, इस साल भी बढ़िया झमाझम आने वाला है, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। साथ ही साथ साथ ही साथ आप सब जानते हैं, आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पर जाके भी सारे लेक्चर्स का लुत्फ उठा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली है। ठीक है, वहां पे भी सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं एट फ्री, लेकिन वाईटी पे भी चलने दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो कल यहीं पे मिलेंगे एक और शानदार लेक्चर के साथ, सेम टीम सेम जगह। चलिए कल मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।